Hello students, welcome to Magnet Brains. This is Tazmeen Pathan, your science educator for class 9th and for class 10. तो भाई जैसे कि मैंने आपको अभी अभी बताया कि मैं आप लोगों को पढ़ाने वाली हूँ क्लास 9th और क्लास 10th की science full complete detailed course के साथ, जिसमें आपको मिलेंगे डेली प्रैक्टिस पेपर्स। और स्टूडेंट्स अगर आप लोग cbse बोर्ड से आते हैं, हम आपको केजी से लेके क्लास 12 तक की free of cost classes provide कराते हैं। और अगर आप लोग स्टेट बोर्ड से आते हैं, जैसे कि MP board, UP board, Bihar board, Delhi board and Rajasthan board, तो हम लोग आपको प्रोवाइड कराते हैं 6 से लेके क्लास 12 तक के free of cost classes. Students अगर आपको ई बुक्स एंड E-Notes चाहिए, उसका लिंक भी आपको हमारा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, तो जाइए और जल्दी से उसको ग्रैब कर लीजिए। और आप हमें फॉलो कर सकते हैं through YouTube, Facebook, Instagram, Twitter, Telegram and WhatsApp. इन सब के थ्रू आप हमें जल्दी से फॉलो भी कर लीजिए। सो भाई विदाउट एनी फर्दर डिले शुरू करते हैं आज का धमाकेदार सेशन, जिसके अंदर हम लोग डिस्कस करने जा रहे हैं बेटा क्या, covalent bond. So we have discussed ionic bond in the previous session and now this time covalent bond. Okay, तो आज किसका चांस है बेटा, आज है covalent bond का चांस। तो जल्दी से हेडिंग लगा लीजिए अपनी कॉपी के अंदर, क्योंकि आज मैम covalent bond को भी बहुत अच्छे से मास्टर कराने वाली हैं, समझ गए? ओके चलिए, तो स्टूडेंट्स चलिए पहले थोड़ी सी वार्तालाप मेरे साथ कर ली जाए थोड़ी। ओके देखिए, जैसे कि हमने आयोनिक बॉन्ड में भी क्वेश्चन आंसर्स किए थे, ऐसे इसमें भी रहेंगे, डोंट वरी। ऐसा मत सोचेगा कि मैम वो नहीं हो रहा, सब कराया जाएगा। If I am here then why there is a fear, there is a no fear, ठीक है। तो अब देखेंगे बेटा हम लोग क्या, हम लोग देख रहे हैं covalent bond को। देखो जो सबसे पहला क्वेश्चन आपके दिमाग में आ रहा होगा वो क्वेश्चन ये होगा कि मैम चलिए हमने आयोनिक बॉन्ड पढ़ा, आपने हम अच्छे से पढ़ाया, अब द कंसर्न इज दिस कि covalent bond बनता किन के बीच में है, कैसे बनता है। देखो covalent bond is a kind of a chemical bond, एक तरीके का chemical bond है। क्यों बन रहा है? Because of the force of attraction between the atoms. Okay ठीक है मैम। अब covalent bond कैसे बनता है? देखो आपको मैंने एक बात बताई थी कि कभी भी एक chemical bond के अंदर स्टूडेंट क्या होगी, इलेक्ट्रॉन्स की ही शेयरिंग होती है। इलेक्ट्रॉन या तो ट्रांसफर कराए जाएंगे या फिर वो शेयर करे जाएंगे, म्यूचुअली वो शेयर करे जाएंगे, ठीक है। या फिर कहीं पे गेन होगा इलेक्ट्रॉन का, कहीं पर लूज होगा किसी एटम के थ्रू, और तब जाके उनके बीच में chemical bond का फॉर्मेशन होगा। और मैंने आपको बताया था उन्हीं chemical bond में से there are two types of chemical bond, जिसको हम बोलते हैं बेटा ionic bond and a covalent bond. So we have discussed ionic bond in a very detailed manner. So if you have missed that session then go and the link is given in the description box as well. Okay, so वहाँ पे हमने सीखा, तो वहाँ पे मैंने आपको क्या बताया था, अगर मैं थोड़ा सा आयोनिक बॉन्ड के बारे में आपसे बात करूँ तो आयोनिक बॉन्ड बन रहा था मेटल और नॉन मेटल के बीच में फॉर श्योर। तो covalent bond किसके बीच में बनेगा स्टूडेंट्स? Covalent bond का फॉर्मेशन होता है एक नॉन मेटल और एक नॉन मेटल के बीच में। किसमें बनता है ये आपका? एक नॉन मेटल और एक नॉन मेटल के बीच में बनता है आपका क्या बेटा, covalent bond, ठीक है। तो किसमें बनेगा ये? Covalent bond formed between metal and non metal. किसके बीच में बनता है बेटा? ये बनता है आपका मेटल और नॉन मेटल के बीच में। किसके बीच में बनता है? मेटल और नॉन मेटल के बीच में आपका covalent bond बनता है। समझ में आई ये चीज़ आप लोगों को? ओके ठीक है, ये चीज़ तो हमें समझ में आ गई। तो अब ये मेटल और नॉन मेटल के बीच में बनता है, ठीक है मैम, बनता कैसे है चलिए बताइए। मेटल एंड नॉन मेटल लिख दिया ना मैंने, ये नॉन मेटल और नॉन मेटल के बीच में बनता है। आयोनिक लिख रही हूँ मैं यहाँ पे, अभी बता रही हूँ नॉन मेटल और नॉन मेटल के बीच में, अब बोल रही हूँ मेटल और नॉन मेटल के बीच में, कोई नहीं, non metal and non metal हो जाता है ना कभी कभी न्यूरॉन उल्टे हो जाते हैं, तो मेरा भी हो गए थे बट मैंने सीधे कर लिए हैं। कोई ऐसा बिल्कुल भी, अ, क्या बोलते हैं एकदम से क्रिटिसाइज नहीं करना, मैम आपने ये कैसे बोल दिया, आपकी ज़बान से निकला कैसे, ये हो जाता है कभी कभी। हम्म, नॉन मेटल और नॉन मेटल के बीच में बनने वाला बॉन्ड जो होगा बेटा वो होगा आपका covalent bond. ठीक है, ये तो मैम हमें समझ में आ गया, बनेगा कैसे अब आप बताइए, अब आप खुद बताइए कैसे बनेगा ये, बताइए जल्दी से कैसे बनेगा ये स्टूडेंट। ये बनता है शेयरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन से। कैसे बनता है बेटा ये आपका? ये आपका शेयरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन से बनता है। कैसे बनता है? Formed because of sharing of electrons. मतलब कि मैम यहाँ पर शेयरिंग होती है इलेक्ट्रॉन्स की, करेक्ट, और वो भी म्यूचुअल शेयरिंग होती है इलेक्ट्रॉन की। क्या होती है बेटा? म्यूचुअल शेयरिंग होती है यहाँ पे इलेक्ट्रॉन्स की। म्यूचुअल शेयरिंग मतलब कि आपस में बातचीत करके भाई इलेक्ट्रॉन शेयर किए जाते हैं। अब जैसे एग्जाम्पल लेते हैं बेटा हाइड्रोजन का। अब अगर मैं हाइड्रोजन की बात करूँ तो हाइड्रोजन की सबसे पहले सबसे, अ, सिंपल एग्जाम्पल हम वही लेते हैं। अ, let's take an example of hydrogen. Element लिया बेटा मैंने यहाँ पे आपका हाइड्रोजन, ठीक है। अब हाइड्रोजन एग्जिस्ट कैसे कर रहा है? एच टू की फॉर्म में, ऐसे तो एग्जिस्ट कर रहा है ना हाइड्रोजन आपका एच टू की फॉर्म में। तो मतलब मैम हाइड्रोजन एक नॉन मेटल है। क्या? हाइड्रोजन आपका एक नॉन मेटल है, तो दो हाइड्रोजन है तो मतलब दो नॉन मेटल है, और इन दो नॉन मेटल के बीच में बनने वाला बॉन्ड कौन सा है? Covalent bond. कौन है स्टूडेंट? वो है आपका covalent bond, ठीक है। तो मतलब कि हाइड्रोजन और हाइड्रोजन के बीच में जो बॉन्ड बन रहा है बेटा यहाँ पर, this bond is the covalent bond. अब आप सोच रहे होंगे मैम यार एक बात बताओ, जैसे आपने आयोनिक बॉन्ड में तो हमें बताया था कि एक मेटल जो होता है अपना इलेक्ट्रॉन दे देता है और दूसरा नॉन मेटल उस इलेक्ट्रॉन को एक्सेप्ट कर लेता है, बट ये खुद क्या कर रहे हैं ऐसा, ये ऐसा क्या कर रहे हैं जो इनके बीच में शेयरिंग हो रही है और वो भी म्यूचुअल शेयरिंग हो रही है। तो देखो ये क्या करते हैं, देखो अगर मैं आपको इसी का एग्जाम्पल बताऊं तो आपको पता है बेटा हाइड्रोजन का जो आपका हाइड्रोजन होता है, हाइड्रोजन का एटॉमिक नंबर होता है वन, तो इसकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन क्या, एक ही इलेक्ट्रॉन है, वो भी किसमें, के शेल में। अब आपको ये चीज अच्छे से पता है कि हर एटम स्टेबल होना चाहता है, तो अगर हर एटम स्टेबल होना चाहता है, मैम आप ये बोल रही है ना हर एटम स्टेबल होना चाहता है, तो वो कौन सी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन अचीव करना चाह रहा है, या तो एट या फिर टू। अगर आउटर मोस्ट की बात कर रहे हैं और आपके आउटर मोस्ट के है, मतलब के शेल आपकी आउटर मोस्ट शेल है, तो बेटा उसमें अगर दो इलेक्ट्रॉन होंगे तो एटम स्टेबल।
बट अगर आप के के अलावा किसी और शेल की बात करें तो अगर उसमें एट इलेक्ट्रॉन्स होंगे तब एटम स्टेबल। तो अगर हाइड्रोजन की बात करी जाए तो हाइड्रोजन के पास एक इलेक्ट्रॉन तो है, हाइड्रोजन के पास एक इलेक्ट्रॉन तो है, तो मतलब कि मैम अगर हाइड्रोजन को एक और इलेक्ट्रॉन कहीं से मिल गया तो क्या हाइड्रोजन स्टेबल हो जाएगा? फॉर श्योर हो जाएगा, ठीक है। तो अब कौन देगा इसको? अब अगर इसे कोई मेटल देगा या इसे कोई नॉन मेटल देगा तो बॉन्ड्स भी अलग से रहेंगे। अब जैसे मान लो हाइड्रोजन की बात कर रहे हैं ना हम लोग, यहाँ पे एच टू मॉलिक्यूल जो है, तो हम देखते हैं बेटा ये एक हाइड्रोजन हो गया जिसकी उसमें एक ही इलेक्ट्रॉन है शेल में। अब हम क्या देखेंगे बेटा, हाइड्रोजन के पास एक इलेक्ट्रॉन है, फिर दूसरा हाइड्रोजन भी घूम रहा था, वो कह रहा था यार मुझे भी कोई एक इलेक्ट्रॉन दे दे कहीं से तो बस मैं भी स्टेबल हो जाऊं, ठीक है। तो मतलब एक हाइड्रोजन के पास भी इलेक्ट्रॉन था, था ना, यस मैम था। तो मतलब कि इन दोनों ने सोचा यार एक काम करते हैं। तो अब आप सोच रहे होंगे क्या काम करेंगे मैम ये ऐसा, ये बोलते, ये आपस में बातचीत करते हैं और बोलते हैं अरे एक काम कर, तू मुझे अपना इलेक्ट्रॉन दे दे और मैं तुझे अपना इलेक्ट्रॉन दे दूंगा। तो कहेगा ऐसे कैसे पॉसिबल है, फिर तो हमारे पास एक एक भी नहीं बचेंगे। वो कहते हैं अरे रुको ना, हम शेयर कर लेते हैं ना, तो जब हम शेयर कर लेंगे तो दोनों के पास दो दो इलेक्ट्रॉन्स हो जाएंगे। कैसे? कभी इधर कभी उधर, कभी इधर कभी उधर। तो मतलब ये क्या करते हैं बेटा, ये, ये वाला हाइड्रोजन इससे ये इलेक्ट्रॉन शेयर कर लेता है अपना वाला, देखो इस हाइड्रोजन ने इसके साथ एक इलेक्ट्रॉन शेयर कर लिया और इस हाइड्रोजन ने उस हाइड्रोजन के साथ इलेक्ट्रॉन शेयर कर लिया। तो मतलब कि मैम अब दोनों के पास दो इलेक्ट्रॉन है, है या नहीं है? भले से पहले इधर फिर उधर ऐसे हैं बट है ना। तो मतलब अब ये दोनों स्टेबल हैं, बिल्कुल है, क्योंकि दोनों की के शेल में कितने इलेक्ट्रॉन्स आ गए बेटा, दो इलेक्ट्रॉन्स की यहाँ पे एंट्री हो गई है। तो मतलब कि मैम इनके बीच में दो इलेक्ट्रॉन्स की शेयरिंग हुई, तो अगर दो इलेक्ट्रॉन्स की शेयरिंग हुई यहाँ पे तो कितना पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन शेयर हुआ, वन। हम्म, तो मतलब यहां पर आपका हाइड्रोजन और हाइड्रोजन के बीच में एक बॉन्ड बना, और एक बॉन्ड में कितने इलेक्ट्रॉन्स, जल्दी से आंसर आना चाहिए, एक बॉन्ड में कितने इलेक्ट्रॉन्स, दो इलेक्ट्रॉन्स। क्या दो इलेक्ट्रॉन्स? तो इसका मतलब मैम क्या दो से ज्यादा इलेक्ट्रॉन्स भी शेयर हो सकते हैं? फॉर श्योर हो सकते हैं, हो सकते हैं। उन्हीं के बेसिस पर तो covalent bond के टाइप्स बनते हैं, single bond, double bond, triple bond. कैसे? शेयरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन्स की वजह से। तो पहले आप ये बताइए क्या आपको एक बेसिक कॉन्सेप्ट समझ में आ गया covalent bond का? बेसिक, एक बेसिक बताया मैंने अभी आपको ये सब, ठीक है। और इलेक्ट्रॉन डॉट रिप्रेजेंटेशन भी मैंने आपको सिखाई थी पिछले सेशन के अंदर, बताया था ना मैंने आपको। ये डॉट क्या है बेटा, ये हाइड्रोजन के ऊपर ये जो एक डॉट था, ये डॉट होता है वैलेंस इलेक्ट्रॉन, वैलेंस इलेक्ट्रॉन या फिर outer most shell, outer most shell electron, outer most electron, मतलब जो आउटर मोस्ट शेल में है तो इसका आउटर मोस्ट तो के ही है ना, हम्म, इसकी तो के ही है ना आउटर मोस्ट। आउटर मोस्ट में कितना है, एक इलेक्ट्रॉन है, तो जो आउटर मोस्ट में प्रेजेंट होता है उसी को हम बोलते हैं वैलेंस इलेक्ट्रॉन। क्या बोलते हैं बेटा, वैलेंस इलेक्ट्रॉन बोलते हैं। समझ में आया? पहले आप इतने का स्क्रीनशॉट लीजिए, फिर मैं आपको आगे बता रही हूँ। चलिए ले लिया आपने स्क्रीनशॉट, डन। तो आप देखते हैं यहाँ से पढ़ना शुरू करेंगे। चलो, so the chemical bond formed by the sharing of electron between two atoms is known as covalent bond. क्या दो एटम्स के बीच में जब इलेक्ट्रॉन शेयर होते हैं तब किस चीज का फॉर्मेशन होता है बेटा? तब फॉर्मेशन होता है covalent bond का। किसका? Covalent bond का। The sharing of electron takes place in such a way, वो इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग इस तरीके से करी जाएगी कि दोनों एटम के पास क्या होगा, ऑक्टेट कंप्लीट हो जाएगा, कि each atom in the resulting molecule get the stable electron arrangement of an inert gas. जैसा आपको पता है बेटा कि हाइड्रोजन किसकी तरह बनने की कोशिश कर रहा है, हाइड्रोजन बनने की कोशिश कर रहा है हीलियम। क्या वो हीलियम बनने की कोशिश कर रहे हैं, मतलब कि वो दो इलेक्ट्रॉन चाहता है स्टेबिलिटी के लिए। तो इस तरीके से शेयरिंग होगी उन दो एटम्स के बीच में कि जो बनने वाला मॉलिक्यूल है, क्या जो बनने वाला मॉलिक्यूल है बेटा वो एक स्टेबल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन के अंदर होगा। जैसा आपने यहाँ पर देखा कि यहाँ पर आप देख रहे थे कि हाइड्रोजन और हाइड्रोजन जब दो एटम के बीच में क्या हुई बेटा, शेयरिंग हुई इलेक्ट्रॉन की, तो वहां से बना आपका H2। क्या बना बेटा, H2। और H2 की इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन ऐसी थी कि दोनों ही स्टेबल थे, दो इलेक्ट्रॉन थे ना इन दोनों के पास। हाँ, समझ में आ गया वाला point? Okay. The atom share their outermost electron in the formation of covalent bond. Covalent bond के दौरान बेटा जो एटम्स होते हैं वो अपने आउटरमोस्ट, आउटरमोस्ट शेल जो है उसकी, उसके इलेक्ट्रॉन को शेयर करते हैं, जिसको हम लोग वैलेंस इलेक्ट्रॉन भी बोलते हैं, ठीक है। A covalent bond is formed when both the reacting atoms needs electron to achieve the inert gas electronic configuration. Covalent bond कब बनता है बेटा? जब दोनों ही रिएक्टिंग एटम को क्या होती है, इलेक्ट्रॉन की जरूरत होती है, जिससे वो एक stable inert gas electronic configuration पा सके। समझ गए वाला पॉइंट? Yes ma'am. तो non metals have usually 5, 6 और 7 electrons in the outermost shell for their atoms. आपको ये चीज पता है बेटा कि जो नॉन मेटल्स होते हैं उनके पास आउटरमोस्ट में 5, 6, 7 इलेक्ट्रॉन्स प्रेजेंट होते हैं। तो इतने तो ये देने से रहे, है ना, इतने तो कोई दे ही नहीं सकता, तो ये लेंगे, ठीक है। तो, अ, एक्सेप्ट कार्बन, कार्बन के पास 4 होते हैं, ठीक है, just 1 electron in the outermost shell. So all the non metal, uh, atom needs electron to achieve the inert gas structure. तो सब नॉन मेटल्स को भाई जरूरत तो है इलेक्ट्रॉन्स की, और वो इलेक्ट्रॉन्स की वजह से उनको एक इनर्ट गैस इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन मिल जाएगी। समझ गए? Yes ma'am. They get these electron by mutual sharing. और उनको ये इलेक्ट्रॉन कैसे मिलेंगे बेटा? उनको ये इलेक्ट्रॉन मिलेंगे म्यूचुअल शेयरिंग से। कैसे मिलेंगे? Mutual sharing. म्यूचुअल शेयरिंग क्या होती है? आपस में बातचीत कर कर दिए गए इलेक्ट्रॉन्स। ऐसा नहीं है किसी ने छीन लिए, हाँ, ऐसा नहीं हुआ कि दो बंदे साथ में खड़े थे और एक ने सामान छीन लिया। म्यूचुअल शेयरिंग हुई है उनके बीच में, ठीक है, बहुत समझदारी से वो इलेक्ट्रॉन शेयर करे गए हैं, ठीक है। Whenever a non metal combine with another non metal, जब एक नॉन मेटल दूसरे नॉन मेटल के साथ जुड़ेगा तो sharing of electron takes place Between their atoms and a covalent bond is formed. तो क्या होगा बेटा, इलेक्ट्रॉन्स की शेयरिंग होगी और covalent bond का वहां पर फॉर्मेशन देखने के लिए मिलेगा। समझ गए ये नहीं समझे? जल्दी से बताइए, समझे कि नहीं समझे? समझे ना? तो इसी बात पर रेड हार्ट जल्दी से दे दीजिए यार, जल्दी से रेड हार्ट दे दीजिए आप। चलिए, और सेशन को लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा। फॉर एग्जाम्पल जैसे देखो हाइड्रोजन, इन्होंने हाइड्रोजन का एग्जाम्पल लिया क्योंकि हाइड्रोजन समझाना ईजी होता है ना, और फिर बाद में मैं देखो आपको साइंस सीखनी है ना तो ईजी से शुरू करते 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 टफ पे जाना, फिर आप देखो कैसा आपको आता है। बेस बनाओ, सिंपल सा फंडा है, बेस बनाओ। जब बेस बनेगा तो इमारत तो बहुत ही अच्छी खड़ी होगी। वो बोलते हैं ना नींव मजबूत होनी चाहिए, इमारत तो खुद ही मजबूत होती है। तो नींव तो मैं आपकी मजबूत करती हूँ बेटा, और इमारत भी आपकी हो ही जाती है at the end of session तक। चलिए, तो हाइड्रोजन बेटा एक नॉन मेटल है और chlorine is also non metal. चलो ये एच सी एल का बता रहे हैं, ठीक है, ये बता रहे हैं कि क्या होगा मतलब कि वहाँ पे। So when a hydrogen combined with chlorine to form hydrogen chloride, HCl sharing of electrons takes place between hydrogen and chlorine atom and a covalent bond is formed. तो मतलब कि HCl के बीच में क्या होता है बेटा, covalent bond होता है। क्या होता है, covalent bond होता है। तो हम ये देखते हैं बेटा आपका HCl है आपके पास, हम्म, तो हम देखते हैं हाइड्रोजन के पास एक इलेक्ट्रॉन और यहाँ पे क्लोरीन, ये आपस में शेयरिंग करते हैं बेटा इलेक्ट्रॉन्स की, और यहाँ पे इनके बीच में बॉन्ड बन जाता है। अब आप सोच रहे होंगे यार मैम इतना आसान है बोलना ये कि इनके बीच में आराम से बॉन्ड बन गया, बस अभी तो आप अपने लेवल पे इतना याद रखो कि हाइड्रोजन और क्लोरीन के बीच में इलेक्ट्रॉन्स की शेयरिंग होती है बेटा, और यहाँ पर ये जो बॉन्ड बनता है ये होता है आपका covalent bond. क्या होता है बेटा ये आपका, ये आपका होता है covalent bond. बट क्लोरीन ना थोड़ा सा ना मतलब चालाक है, बहुत ही चालाक है, मतलब इस शेयर्ड पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स को ना अपनी तरफ अट्रैक्ट करने की कोशिश करता रहता है कि मेरे पास आओ, मेरे पास आओ, मेरे पास आओ। मजबूर है ना बेचारा अपनी आदत से, क्योंकि इलेक्ट्रोनेगेटिव जो है नेचर में। हाँ चलो स्क्रीनशॉट लो पहले आप इतने का, चलो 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 लो स्क्रीनशॉट, ठीक है। So covalent bond can also form between two atoms of the same non metal. और जो covalent bond होता है बेटा जरूरी नहीं दो डिफरेंट नॉन मेटल्स के बीच में बने, covalent bond आपका सेम नॉन मेटल्स के बीच में भी बनता है। जैसे कि मैंने आपको एग्जाम्पल भी बताया था बेटा किसका, किसका हाइट, अभी एच टू का मॉलिक्यूल दिखाया था, जैसे क्लोरीन का मॉलिक्यूल आप देखेंगे, the two chlorine atoms combined together by the sharing of electrons. हम ये देखते हैं बेटा जो आपके टू क्लोरीन एटम्स होते हैं वो कैसे कंबाइन होते हैं आपस में, इलेक्ट्रॉन्स को शेयर करके, और वो बना लेते हैं क्लोरीन का molecule. And covalent bond is form between two chlorine atoms. और हम देखते हैं बेटा यहाँ पे, यहाँ पे कितने, अ, अ, इलेक्ट्रॉन शेयर होते हैं, दो ही इलेक्ट्रॉन शेयर होंगे, तो मतलब इन दोनों के बीच में क्या बन जाएगा, इन दोनों के बीच में बन जाएगा covalent bond. समझ गए? Yes ma'am. Next, the shared electron are counted with both the atoms. अब हम ये देखते हैं कि जो शेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स होते हैं बेटा वो दोनों एटम्स के लिए काउंट किए जाते हैं, ठीक है। Due to which each atom in the resulting molecule get an inert gas electron management, uh, arrangement of 8 electrons in the outermost shell. समझ गए वाला पॉइंट? और 2 इलेक्ट्रॉन, जैसे आपने देखा था बेटा अभी, अ, हाइड्रोजन का, तो अगर हम इसके लिए ही दोनों इलेक्ट्रॉन्स गिन लेंगे तो इसके पास नहीं बचेगा, इसके लिए गिन लेंगे तो इसके पास नहीं बचेगा, तो मतलब कि हम क्या कहते हैं कि दोनों के लिए ही है ये इलेक्ट्रॉन्स। ये जो दो इलेक्ट्रॉन्स इस बॉन्डिंग में शेयर हो रहे हैं बेटा, ये दोनों ही इलेक्ट्रॉन्स ये दोनों इलेक्ट्रॉन इन दोनों के लिए हैं, ठीक है, जिससे हाइड्रोजन के के शेल में, दोनों हाइड्रोजन के के शेल में दो दो इलेक्ट्रॉन्स आ रहे हैं और ये स्टेबल हो रहे हैं। समझ गए? ओके मैम, समझ गए। नेक्स्ट आते हैं बेटा types of covalent bond. तो there are the three types of covalent bond, single bond, double bond and triple bond. So on the basis of this हम इसको अच्छे से कौन, अ, क्या करेंगे, इलेबोरेट करेंगे, क्योंकि ये इंपॉर्टेंट है और आपके एग्जाम्स में पूछा जाता है। चलिए तो अब हम देखेंगे बेटा यहाँ से types of covalent bond, types of covalent bond, ठीक है, types of covalent bond. तो types of covalent bond में हम क्या देखेंगे बेटा यहाँ पे आपका, अ, सिंगल बॉन्ड, डबल बॉन्ड और triple bond, single bond, double bond और ट्रिपल बॉन्ड, ठीक है। तो अब इनका क्या मतलब है ma'am, single bond, double bond, triple bond कुछ नहीं है, सारा इलेक्ट्रॉन शेयरिंग का फंडा है इसमें, ठीक है। तो आप बोलेंगे मैम ये क्या है, मतलब क्या है, क्या हम समझे नहीं। देखो सिंगल बॉन्ड के अंदर आपके सिर्फ दो ही इलेक्ट्रॉन शेयर करे जाते हैं, मतलब कि एक पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन शेयर करा जाता है। जो मैं आपको बता रही हूँ आपको इतना पता होना चाहिए। इसमें क्या होता है, only a one pair of electrons can be shared, only a one pair of electrons can be shared. सिर्फ एक पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन इसमें शेयर हो सकता है बेटा। वन पेयर का मतलब क्या हो जाएगा, one pair is equals to two electrons, one pair is equals to two electrons. समझ गए वाला पॉइंट? ओके। फिर अगर डबल बॉन्ड की बात करेंगे तो डबल बॉन्ड में दो पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स को शेयर किया जाता है। क्या दो, मतलब आप यहाँ पे एग्जाम्पल में भी लिख सकते हैं कि मान लीजिए आपके पास ये कोई ए और ए नॉन मेटल है या फिर ए या बी नॉन मेटल है, तो इनके बीच में बेटा सिंगल बॉन्ड रहेगा। क्या रहेगा इनके बीच में? सिंगल बॉन्ड रहेगा। यहाँ पे मैंने ए और बी दोनों को ही नॉन मेटल माना है, दोनों को यहाँ पे क्या माना है बेटा, non metal. As a example मैंने आपको ये बताया है, ठीक है, समझ गए वाला पॉइंट? ओके। फिर अगर डबल बॉन्ड की बात करेंगे बेटा तो डबल बॉन्ड में हम देखते हैं only a two pair of electrons can be shared. यहाँ पे आपके दो पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन शेयर करे जा सकते हैं बेटा, ठीक है। अ, और, अ, टू पेयर का मतलब होता है चार इलेक्ट्रॉन, टू पेयर मतलब कि फोर इलेक्ट्रॉन्स। तो आप देख रहे हैं कि अगर एक, एक पेयर में दो इलेक्ट्रॉन में अगर एक बॉन्ड आ रहा है तो दो में दो बॉन्ड आएंगे, तो मतलब ए और ए के बीच में डबल बॉन्ड होंगे या ए और बी के बीच में डबल बॉन्ड होंगे। और इसमें एक एक बॉन्ड में दो दो इलेक्ट्रॉन्स हैं, तो एक दो एक दो चार, एक दो एक दो चार, डन, ओके, ठीक है। और यहाँ पे सिर्फ आपके दो इलेक्ट्रॉन्स रहेंगे बॉन्डिंग में, ठीक है, डन, ओके।
ठीक है, फिर स्टूडेंट अगर हम लोग किसकी बात करेंगे, फिर हम लोग बात करेंगे अगर ट्रिपल बॉन्ड की, तो ट्रिपल बॉन्ड में हम देखेंगे ओनली आ, थ्री पेयर, कितना बेटा, three pair of electrons can be shared, can be shared. तो थ्री पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन का कितना म-, म-, क्या मतलब हो जाएगा बेटा, सिक्स इलेक्ट्रॉन। थ्री पेयर का मतलब हो जाएगा इज इक्वल्स टू सिक्स इलेक्ट्रॉन्स। ठीक है, तो सिक्स इलेक्ट्रॉन्स का मतलब क्या हो जाएगा, अगर एग्जाम्पल हम लोग देखेंगे यहाँ पे, तो ए और ए के बीच में तीन बॉन्ड शेयर हो रहे हैं, या ए और बी के बीच में तीन बॉन्ड आपके शेयर हो रहे हैं, जिसमें अगर इलेक्ट्रॉन्स का अगर मैं डिस्ट्रीब्यूशन दिखाऊँगी आपको, दो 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 दो, मतलब एक बॉन्ड में सिर्फ मैक्सिमम टू इलेक्ट्रॉन से शेयर हो सकते हैं। समझ गए? बस ये है ट्रिपल बॉन्ड, डबल बॉन्ड और किसका आ, मतलब सिंगल बॉन्ड का मतलब। समझ में आ गया आप लोगों को? अगर आपको ये चीज समझ में आ रही है बेटा तो इसी बात पर रेड हार्ट कमेंट करिए और जल्दी से सेशन को भी लाइक कर दीजिए, because it is very very important thing जो मैंने आपको अभी यहाँ पर बताई है। तो अब हम लोग डिटेल में सिंगल बॉन्ड, डबल बॉन्ड और ट्रिपल बॉन्ड को देखेंगे और फिर आगे क्वेश्चन आंसर करके सेशन को खत्म कर देंगे। चलिए ले लिया स्क्रीनशॉट, ठीक है। तो अब हम देखेंगे बेटा आपके single bond, double bond and वो। अब आएँगे बेटा सबसे पहले सिंगल बॉन्ड। तो सिंगल बॉन्ड में अभी क्या चीज सिखाई मैंने आपको, single covalent bond consist of one pair of shared electron. ठीक है, इसमें सिर्फ एक पेयर होगा शेयर्ड इलेक्ट्रॉन का। समझ गए वाला point? Okay. A single bond is informed by the sharing of one pair of electron between two atoms. ठीक है, सिंगल बॉन्ड इज फॉर्म्ड होगा, होगा। A single, uh, covalent bond is formed by the sharing of two electrons between the two, between the atoms, each atom contributing one electron for sharing. हम ये देखेंगे दो एटम के बीच में बनेगा बॉन्ड और उसमें से एक एक एटम एक एक इलेक्ट्रॉन को शेयर करेगा उस बॉन्डिंग में। ऐसा नहीं होगा जैसे अभी आपको मैंने HCl का एग्जांपल दिखाया था और H2 का दिखाया था, तो H2 में आपने देखा था इस दो हाइड्रोजन के एटम थे, उसमें इसके पास एक इलेक्ट्रॉन था, इसके पास एक इलेक्ट्रॉन था, तो इसने भी अपना इलेक्ट्रॉन पार्टिसिपेट किया था और इसने भी किया था, तब जाके हाइड्रोजन और हाइड्रोजन के बीच में एक सिंगल बॉन्ड बना था जिसके अंदर हमें दो इलेक्ट्रॉन्स देखने के लिए मिले थे, और वो जो दो इलेक्ट्रॉन्स थे उसमें से एक इलेक्ट्रॉन इस हाइड्रोजन का था और एक इलेक्ट्रॉन इस हाइड्रोजन का था। समझ गए या नहीं समझे? समझे? चलिए स्क्रीनशॉट लीजिए, ले लिया? ठीक है मैम। चलिए, तो the shared electron pair is always drawn between two atoms. For example a hydrogen molecule, जैसे हाइड्रोजन मॉलिक्यूल की यहाँ पे बात कर रहे हैं, contain a single covalent bond. इनके बीच में क्या होता है बेटा, एक सिंगल covalent bond प्रेजेंट होता है and it is written as this. ठीक है, ये ऐसे लिखा जाता है। द टू डॉट्स, ये जो यहाँ पे दो डॉट्स हैं जो इन दोनों के बीच में बने हैं स्टूडेंट, ये यहाँ पे क्या रिप्रेजेंट कर रहे हैं, ये टू डॉट्स रिप्रेजेंट कर रहे हैं इलेक्ट्रॉन्स जो इन दोनों के बीच में शेयर करे गए हैं। The hydrogen atom represent a pair of shared electron which constitute the single bond, जिसकी वजह से हम क्या देखते हैं बेटा, यहाँ पे सिंगल बॉन्ड का फॉर्मेशन होता है। तो इट मीन, इसका मतलब ही ये हो रहा है यहाँ पे कि मतलब कि मैम सिंगल बॉन्ड के अंदर एक बॉन्ड में सिर्फ मैक्सिमम टू इलेक्ट्रॉन्स हम लोग यहाँ पे शेयर कर पा रहे हैं। ठीक है, ओके यस मैम। अब the single covalent bond is donated by putting a short line, ऐसे मतलब ऐसे एक शॉर्ट लाइन दिखा देंगे आप दो एटम्स के बीच में। Hydrogen molecule can be written as H, मैंने बताया था ना ऐसे, आपके पास हो जाएगा, ठीक है। The short line between the two hydrogen atoms represent a single covalent bond. और ये जो शॉर्ट लाइन है बेटा ये क्या रिप्रेजेंट कर रही है, ये रिप्रेजेंट कर रही है आपकी सिंगल covalent bond को। ये सिंगल covalent bond को यहाँ पर रिप्रेजेंट कर रही है, consisting of two shared electron, जिसके अंदर क्या है बेटा, दो शेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स हैं, एक एक दोनों हाइड्रोजन एटम्स आया हुआ है, ठीक है। क्या है यहाँ पे दो हैं आपके पास, एक एक, मतलब एक इस हाइड्रोजन से है, एक इस हाइड्रोजन से है, ठीक है, समझ गए। आगे बढ़ूं, चलिए। यस मैम, आपका समझाया वो तो आता है ना समझ में, आता है नहीं आता है, जल्दी से बताइए। चलिए, तो अब फॉर्मेशन ऑफ क्लोरीन मॉलिक्यूल, अब हम देखेंगे बेटा कैसे आप क्लोरीन मॉलिक्यूल का फॉर्मेशन करते हैं। तो सिंपल सी बात है, क्लोरीन से एक इलेक्ट्रॉन दिलवाओ, उस वाले से भी एक इलेक्ट्रॉन दिलवाओ, और बॉन्ड के अंदर दो इलेक्ट्रॉन लेकर आ जाओ। जैसे दो इलेक्ट्रॉन की एंट्री आपने बॉन्ड के अंदर करा दी तो भैया आपने बना दिया क्लोरीन का मॉलिक्यूल, ठीक है। A chlorine atom is very reactive and can not exist free. ये बहुत ही ज्यादा रिएक्टिव होता है बेटा और ये फ्रीली एग्जिस्ट नहीं कर सकता है। क्यों? मैंने आपको क्या बताया था, हर एटम स्टेबिलिटी चाहता है, एट the end stability चाहिए। स्टेबिलिटी कैसे मिलेगी? एट इलेक्ट्रॉन्स कंप्लीट कर दो आउटर मोस्ट में, या अगर के वाली की बात करो तो उसमें दो कंप्लीट कर दो, सिंपल सी बात है। तो आप जैसे ही देखो हर एटम, आपको, आपको क्यों लगता है कि सोडियम बहुत ही रिएक्टिव है? क्योंकि बेटा उसके पास एक एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन है जिसको वो लूज कर कर एट वाली स्टेबल स्टेट में आना चाहता है, वो इसलिए एकदम से रिएक्शन कर जाता है, एकदम से वो रिएक्शन कर जाता है। तो क्लोरीन एकदम से रिएक्शन कर जाता है। क्या क्लोरीन भी बेटा क्या आपकी एकदम से रिएक्शन कर जाता है, क्योंकि उसको स्टेबल होना है, उसको एक इलेक्ट्रॉन की कमी है। अगर उसको एक इलेक्ट्रॉन मिल जाएगा बेटा तो वो एकदम से रिएक्शन कर जाएगा। इसलिए हम देखते हैं क्लोरीन कभी भी खुद से फ्रीली एग्जिस्ट नहीं कर पाता है, ठीक है। It does not have the stable electronic arrangement of inert gas, तो वो कभी भी क्या नहीं होगा, अकेला पाया नहीं जाएगा, हमेशा मॉलिक्यूल की फॉर्म में पाया जाएगा, ठीक है ma'am. Chlorine gas therefore does not consist of a single atom. तो क्लोरीन गैस जिसकी आप बात करते हैं बेटा वो ये है, वो कोई सीएल नहीं है। सीएल तो एग्जिस्ट ही नहीं कर पाएगा क्योंकि ये हमेशा स्टेबल होना चाहता है, तो एकदम से रिएक्शन करना चाहता है। मान लो आप सोडियम को दोगे इसमें तो ये सोडियम के साथ एकदम रिएक्शन कर जाएगा, क्योंकि सोडियम इसको एक इलेक्ट्रॉन दे देगा, और सोडियम जैसे ही इसको अपना एक इलेक्ट्रॉन देगा बेटा तो ये एकदम इलेक्ट्रॉन लेके एट वाले इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन में चला जाएगा। तो सोडियम और क्लोरीन के बीच में बॉन्ड बनेगा कौन सा, आयोनिक बॉन्ड। वो ये नहीं बनेगा कोवेलेंट, बट वो आयोनिक बनेगा, बट बनेगा ना बॉन्ड, तो बॉन्ड तो बनेगा ना बेटा, ठीक है, okay. So, uh, it it consist of more stable chlorine molecule. Each molecule of chlorine contain two chlorine atoms joined by a single covalent bond. एक क्लोरीन के मॉलिक्यूल में बेटा दो, मतलब दो एटम होंगे और उन दोनों एटम के बीच में एक सिंगल बॉन्ड यहाँ पर होगा, और इस एक सिंगल बॉन्ड में क्या, इस एक सिंगल बॉन्ड में बेटा क्या होंगे, यहाँ पे आपके दो इलेक्ट्रॉन्स पाए जाएंगे।
क्या दो इलेक्ट्रॉन्स आपके पाए जाएंगे। समझ गए? चलिए स्क्रीनशॉट लीजिए। देखिए मैं पूरी कोशिश कर रही हूँ बेटा आपको पूरी साइंस के अंदर मास्टर कराने की, मेरे से जितना डिटेल में हो पा रहा है मैं उतना एक्सप्लेन कर रही हूँ। तो बेटा अगर आप चाहते हैं कि आपको एक बढ़िया इसी तरह की क्लासेस मिलती रहे तो हमें क्या करना है, आपको कुछ नहीं करना है, Magnet Brains को सब्सक्राइब करना है और नोटिफिकेशंस को ऑन कर लेना है और मेरे जितने भी सेशंस आ रहे हैं उनको रेगुलर बेसिस पर लगाना है और रेड हार्ट कमेंट कर देना है क्योंकि मैम का फेवरेट है रेड हार्ट, और जल्दी से सेशन को भी लाइक कर देना है, ठीक है। तो देखो आपको पता है बेटा, अब हम लोग बात करते हैं यहाँ से, चलो देखते हैं क्लोरीन का फॉर्मेशन। ये तो आपको समझ में आ गया था, आपने इसका स्क्रीनशॉट भी ले लिया था। तो हम यहाँ पे क्या देख रहे हैं, फॉर्मेशन ऑफ क्लोरीन। ऐसी मैं सबके सिखाऊंगी आपको। पहला है ओ, फॉर्मेशन ऑफ क्लोरीन मॉलिक्यूल, ठीक है। क्लोरीन मॉलिक्यूल का हमें यहाँ पे फॉर्मेशन देखना है, तो हम कैसे देखेंगे? देखो सिंपल सी बात है, पहले क्लोरीन मॉलिक्यूल को आपको पता है कि यहाँ पे दो क्लोरीन होंगे, तो मतलब कि मैम क्लोरीन दो क्लोरीन होंगे यहाँ पे, तो Cl होता है। Cl के अगर एटॉमिक नंबर की बात करूँ तो सत्रह होता है। तो अगर मैं अब इसकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखनी शुरू कर दूंगी तो वो हो जाएगी आपकी दो आठ सात के एल एम, जो शेल्स होंगे बेटा उसमें एम शेल में इसके पास सात इलेक्ट्रॉन होंगे, होंगे नहीं होंगे, ठीक है। अब दूसरा क्लोरीन भी ले लो, दो लेंगे ना हम यहाँ पे, तो इसका भी जी सत्रह, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन वही दो आठ सात के एल एम के अंदर। तो एम में कितने होंगे बेटा, एम में आपके सात इलेक्ट्रॉन होंगे। तो अब एक बात बताओ, स्टेबल कॉन्फ़िगरेशन के लिए, स्टेबल कॉन्फ़िगरेशन के लिए इसको कितना लगेगा? स्टेबल कॉन्फ़िगरेशन के लिए इसको अभी एक इलेक्ट्रॉन और लगने वाला है, लगने वाला है ना, तो अब वो इसको एक इलेक्ट्रॉन मिलेगा कहाँ से, खुद सोचो कहाँ से मिलेगा। तो अब क्या करो बेटा, अब इसका बनाओ इलेक्ट्रॉन डॉट स्ट्रक्चर। तो क्लोरीन है तो आपको पता है ये आउटर मोस्ट जो है एम वाले में जो है यही तो वैलेंस इलेक्ट्रॉन है, और वैलेंस इलेक्ट्रॉन ही जो होंगे बेटा आपके वही आप डॉट्स की फॉर्म में रिप्रेजेंट करेंगे। तो आप क्या करिए, आप यहाँ पे सेवन डॉट्स दिखाइए, एक दो तीन चार पाँच छः सात, ठीक है, दिखाएंगे आप यहाँ पे। और यहाँ पर आप क्या करिए बेटा, एक और क्लोरीन का मॉलिक्यूल लीजिए और इसके ऊपर भी आप सात डॉट दिखाइए, एक दो तीन चार पाँच छः सात। तो आप सोच रहे होंगे मैम आप क्या करें, कुछ नहीं करना, इसके पास एक इलेक्ट्रॉन है, इसके पास भी एक इलेक्ट्रॉन है, दोनों को कमी एक एक की तो है, तो मतलब यहाँ पर ये इससे एक इलेक्ट्रॉन ले लेगा इस तरीके से, ठीक है, और यहाँ पर ये बेटा इससे एक इलेक्ट्रॉन ले लेगा। तो मतलब दोनों ने इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग कर ली। क्या करा इन्होंने, इन्होंने दोनों ने ही इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग कर ली। तो दोनों ने बेटा इलेक्ट्रॉन की यहाँ पे शेयरिंग कर ली, तो दोनों ने इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग करी, तो हमने यहाँ पे देखा कि Cl और Cl इन दोनों के बीच में दो इलेक्ट्रॉन शेयर हो गए। यहाँ पर आप देख रहे हैं दो इलेक्ट्रॉन यहाँ पे शेयर हो गए दोनों के बीच में, तो मतलब यहाँ पर क्या बन गया बेटा, इनके बीच में, इनके बीच में बन गया आपका एक सिंगल बॉन्ड। और इस एक सिंगल बॉन्ड में कितने इलेक्ट्रॉन्स हैं, इस एक सिंगल बॉन्ड में दो इलेक्ट्रॉन्स हैं।
और ये बॉन्ड कौन सा बना बेटा, ये जो बॉन्ड बना है ये बॉन्ड बना है आपका covalent bond, covalent bond. और इस covalent bond में कितने इलेक्ट्रॉन्स हैं, दो इलेक्ट्रॉन्स की शेयरिंग हुई है। तो स्टूडेंट इस तरीके से बनेगा आपका क्या, क्लोरीन का मॉलिक्यूल। समझ गए? तो मतलब एक इलेक्ट्रॉन, दो इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग हो गई और यहाँ से क्या बन गया आपका, एक covalent bond बन गया। और ये covalent bond कैसा है बेटा आपका, सिंगल covalent bond है। समझ में आया? समझ में आया नहीं समझ में आया? स्क्रीनशॉट ले लिया, लो जरा स्क्रीनशॉट ले लिया। चलो, the atomic number of chlorine 17, यही चीज मैंने आपको दिखा दी अभी कि भैया एटॉमिक नंबर कितना है, 17 है क्लोरीन का। तो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन कितनी हो जाएगी, के एल एम में, एम में होंगे 7 इलेक्ट्रॉन। अब ये जो 7 इलेक्ट्रॉन हैं, कितने इलेक्ट्रॉन की जरूरत पड़ रही है, एक इलेक्ट्रॉन की और जरूरत पड़ रही है स्टेबिलिटी गेन करने के लिए, बिल्कुल। So chlorine atom has 7 electrons in its outermost shell and need one more electron to complete its octet and become stable. For sure अगर 7 इलेक्ट्रॉन है बेटा तो उसको एक इलेक्ट्रॉन की और जरूरत पड़ेगी, तो मतलब कि 2 क्लोरीन एटम्स जो होंगे वो अपने एक एक इलेक्ट्रॉन को शेयर करेंगे, ठीक है, इस तरीके से शेयरिंग करेंगे यहाँ पे। और शेयरिंग करने के बाद ये क्या बना लेंगे बेटा, यहाँ पे आपका सी एल टू का मॉलिक्यूल बना लेंगे और इनके बीच में सिर्फ 2 इलेक्ट्रॉन की ही शेयरिंग होगी, तो they form the single bond. Easy peasy है या नहीं है, जल्दी से बताइए, है? चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट आते हैं बेटा आपका, तो आपको पता है ऐसा क्यों है, और इनके बीच में जो, अ, बॉन्ड है बेटा वो है आपका covalent bond. नेक्स्ट आप देख रहे हैं ये डायग्राम भी मैंने आपको बनाकर दिखा दिया था, ठीक है, सिंपल सी बात है ना। देखो यहाँ पे ये क्लोरीन है आपका, ये आपके क्या है, ये आउटर मोस्ट है, ये तो अंदर के हो गए दो, फिर ये हो गए आपके, ठीक है, और जो आउटर मोस्ट वाले हैं बेटा, यहाँ पे आउटर मोस्ट इलेक्ट्रॉन में 1 2 3 4 5 6 7, 1 2 3 4 5 6 7, ठीक है। तो इन्होंने क्या करा, इन्होंने अपने एक एक इलेक्ट्रॉन को शेयर किया and then they form this diagram. यहाँ पे दो इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग हो गई, हो गई नहीं हो गई, मानते हो नहीं मानते हो? तो अब इसमें कितने होंगे, 1 2 3 4 5 6, 1 2 3 4 5 6, और जो बचे हुए दो हैं वो इस शेयरिंग के अंदर आ गए, ठीक है। और इसलिए यहाँ पर क्या हुआ बेटा, एक सिंगल बॉन्ड का फॉर्मेशन हो गया, सिंगल पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स यहाँ पर शेयर हो गए, डन। अब आते हैं बेटा नेक्स्ट आपका हाइड्रोजन का, अ, फॉर्मेशन, फॉर्मेशन सेकंड आएगा आपका क्या, formation of H two. H two molecule का हम लोग यहाँ पे फॉर्मेशन देखेंगे बेटा। तो सबसे पहले आपको पता है कि हाइड्रोजन का जो Z, Z होगा वो होगा 1, और इसकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन होगी बेटा, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन कितनी होगी इसकी, इसकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन होगी आपकी 1, के में सिर्फ एक ही इलेक्ट्रॉन होगा आपका, होगा या नहीं होगा? यस मैम। ऐसी दूसरे वाले की भी रहेगी Z1 और इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन आपकी 1 रहेगी। तो इसका मतलब मैम अगर K में इसको एक इलेक्ट्रॉन और मिल जाएगा तो K में इसके पास 2 इलेक्ट्रॉन हो जाएंगे, और 2 इलेक्ट्रॉन होने का मतलब क्या है बेटा, 2 इलेक्ट्रॉन होने का मतलब है कि इसका अ, जो डुप्लेट वाला रूल है वो ये फॉलो कर लेगा, मतलब इसको एक हीलियम जैसी क्या मिल जाएगी, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन अचीव हो जाएगी। हो जाएगी नहीं हो जाएगी? यस मैम हो जाएगी। तो इसका मतलब अब हम क्या करेंगे बेटा, हाइड्रोजन है, हाइड्रोजन के पास एक इलेक्ट्रॉन है, दूसरा हाइड्रोजन है इसके पास भी एक इलेक्ट्रॉन है, तो ये क्या करेगा, ये इससे ले लेगा, और ये इससे ले लेगा, ले लेगा या नहीं ले लेगा, ठीक है। तो इन दोनों के बीच में क्या हो जाएगा बेटा, ये H, ऐसे दोनों के बीच में ये दो इलेक्ट्रॉन शेयर हो जाएंगे, ठीक है। तो दिस, और यहां से दो पेयर, मतलब एक पेयर प्रेजेंट होने की वजह से, ये आपका एक पेयर प्रेजेंट होने की वजह से यहाँ पे कौन सा बॉन्ड बनेगा बेटा, this is the covalent bond, covalent bond. और कौन सा covalent bond है बेटा ये आपका, ये है आपका सिंगल covalent bond. क्या है आपका, ये है आपका सिंगल covalent bond. समझ में आया वाला पॉइंट आप लोगों को? अगर आपको ये चीज समझ में आए तो जल्दी से इस बात पे रेड हार्ट को चमकाइए, हम्म, जल्दी से चमकाइए रेड हार्ट को। और इसका डायग्राम भी बेटा आप बना सकते हैं, कौन सा, वही वाला शेल्स वाला। तो बीच में हाइड्रोजन मतलब, ठीक है, तो यहाँ पर एक इलेक्ट्रॉन है, ठीक है, और ये दूसरा हाइड्रोजन है, इसके भी यहाँ पर एक इलेक्ट्रॉन है, ठीक है। तो अब हमने क्या करा बेटा, इन दोनों ने आपने इलेक्ट्रॉन को शेयर कर दिया ऐसे, यहाँ पे ये रहा, ठीक है। समझ में आ गया वाला पॉइंट आप लोगों को, ये स्ट्रक्चर आपको समझ में आ गया। तो इस तरीके से आपको हाइड्रोजन का फॉर्मेशन दिखाना है, हाइड्रोजन के मॉलिक्यूल का फॉर्मेशन दिखाना है। स्क्रीनशॉट ले लीजिए आप इसका। और आप देख रहे हैं दो इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग हुई है यहाँ पे, कितने हैं इस बॉन्ड के अंदर, टू इलेक्ट्रॉन्स हैं, मतलब कि वन पेयर है। इजी, ठीक है, इजी पीजी। तो hydrogen atom is very reactive, ये काफी रिएक्टिव होता है क्योंकि इसको अपना ऑक्टेट कंप्लीट करने के लिए, मतलब अपने आउटर मोस्ट इलेक्ट्रॉन को कंप्लीट करने के लिए सिर्फ एक ही इलेक्ट्रॉन की जरूरत होती है, तो एकदम से रिएक्शन कर जाता है और उस रिएक्शन की वजह से हम क्या देखते हैं बेटा, यहाँ पे इसको एक इलेक्ट्रॉन इजीली अचीव हो जाता है। And can not exist free because it does not have the stable. So inert gas electron arrangement, so hydrogen gas does not consist of a single atom. तो हाइड्रोजन गैस के अंदर बेटा एक सिंगल एटम नहीं होता, उसमें दो एटम प्रेजेंट होते हैं क्योंकि स्टेबिलिटी गेन करने के लिए, ठीक है। So it consist of more stable H two molecules. Each molecule of hydrogen gas has two hydrogen atom. तो हाइड्रोजन गैस के अंदर हाइड्रोजन का जो मॉलिक्यूल होगा उसमें दो एटम्स एग्जिस्ट कर रहे होंगे और जो आपस में ज्वाइन होंगे किससे बेटा, covalent bond से। किससे ज्वाइन होंगे, covalent bond से ज्वाइन होंगे। और आपको पता है बेटा एटॉमिक नंबर ऑफ हाइड्रोजन होता है वन, ठीक है। सो इसकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन कितनी होगी, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन इज वन ही हो जाएगी क्योंकि एक ही इलेक्ट्रॉन होगा इसका, बट ये एक स्टेबल अरेंजमेंट नहीं है। स्टेबल अरेंजमेंट क्या होगी, जब के में उसके पास दो इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट होंगे, के में जब उसके पास बेटा दो इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट होंगे तब जाके वो स्टेबल होगा। तो वो उसको कहाँ से मिलेंगे बेटा, वो उसको मिलेंगे दूसरे हाइड्रोजन की शेयरिंग से। तो हम ये देखेंगे ये हाइड्रोजन के पास एक इलेक्ट्रॉन है, इसके पास भी एक इलेक्ट्रॉन है। अब तो आपको ये डॉट समझ में आता है ना, ये डॉट क्या रिप्रेजेंट कर रहा है बेटा, यहाँ पे ये डॉट आपका रिप्रेजेंट कर रहा है यहाँ पे किसको, जल्दी बताइए। इलेक्ट्रॉन डॉट स्ट्रक्चर यहाँ पे वैलेंस इलेक्ट्रॉन को रिप्रेजेंट कर रहा है। वैलेंस इलेक्ट्रॉन क्या होंगे बेटा, आउटर मोस्ट में जो प्रेजेंट होंगे इलेक्ट्रॉन्स, क्या आउटर मोस्ट शेल में जो इलेक्ट्रॉन्स प्रेजेंट होंगे वो होंगे आपके वैलेंस इलेक्ट्रॉन। देन ये दोनों इलेक्ट्रॉन्स आपस में शेयर हो जाएंगे और यहाँ पे जब दो इलेक्ट्रॉन और या एक पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन शेयरिंग करता है तो वो बनाता है सिंगल covalent bond. क्या बनाता है बेटा, सिंगल covalent bond. तो एज सेम एज जैसे हमने अभी सी एल टू का देखा था। देखो इस डायग्राम को भी आप नोटिस करो, समझ में आ गया वाला पॉइंट, समझ में आया नहीं समझ में आया, ठीक है। सो हाइड्रोजन गैस जो होता है बेटा वो हाइड्रोजन मॉलिक्यूल की बनी हुई होती है, ठीक है। तो हाइड्रोजन गैस को हम डाई एटॉमिक बोलते हैं क्योंकि यहाँ पर हम देखते हैं कि हाइड्रोजन के दो एटम्स प्रेजेंट होते हैं एक मॉलिक्यूल के अंदर। एज you can सी इन दिस डायग्राम, ये देख रहे हो आप यहाँ पे दो दो एटम एक covalent bond के थ्रू जुड़े हुए हैं, ठीक है, ये दिखाने का तरीका होता है। ओके डन। नेक्स्ट आते हैं formation of hydrogen chloride molecule. HCl का फॉर्मेशन आपको दिखाना है यहाँ पे, क्या दिखाना है बेटा, HCl का फॉर्मेशन हमें यहाँ पे दिखाना है। तो लेट्स सी कैसा रहेगा आपका HCl का फॉर्मेशन। तो थर्ड क्या है आपका, formation of HCl, formation of HCl। तो HCl का फॉर्मेशन हम क्या देखेंगे बेटा यहाँ पे, तो हाइड्रोजन की बात करेंगे, इसका Z होगा वन और इसकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन होगी वन, मतलब K वाले में वन इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट होगा, ठीक है। फिर स्टूडेंट अगर मैं बात करूंगी इसके स्ट्रक्चर की, तो हम यहाँ पे क्या देखेंगे, दिस इज द हाइड्रोजन के पास एक इलेक्ट्रॉन है, आउटर मोस्ट है ना, इसके आउटर मोस्ट ही के है, क्या इसके आउटर मोस्ट ही के है, तो इसको के को कंप्लीट करना है तो उसको एक इलेक्ट्रॉन की और रिक्वायरमेंट पड़ने वाली है। फिर अगर Cl की बात करेंगे तो Cl का Z होता है वन, क्या Cl का Z होता है वन, और इसकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन कितनी होगी, Cl का Z होता है वन, देख रहे हो सेवनटीन, ठीक है, मतलब एटॉमिक नंबर कितना होता है क्लोरीन का सेवनटीन, और इसकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन देखेंगे बेटा अगर हम लोग के एल एम शेल के अंदर तो टू एट सेवन, तो इसका मतलब इसके लास्ट वाली शेल में सात इलेक्ट्रॉन्स प्रेजेंट हैं, सात इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट है ना इसके लास्ट वाली शेल में, तो मतलब कि अगर इसको कहीं से एक इलेक्ट्रॉन मिल गया तो मतलब ये स्टेबल हो जाएगा। बस इसको एक इलेक्ट्रॉन भी चाहिए और हाइड्रोजन को भी एक एक इलेक्ट्रॉन चाहिए, तो दोनों आपस में शेयरिंग कर लेंगे। तो हम यहाँ पे क्या देखेंगे बेटा, Cl जो होगा उसके पास सात इलेक्ट्रॉन रहेंगे, एक छह सात, एक दो तीन चार पाँच छह सात, ठीक है। तो अब ये क्या करेंगे बेटा, अब ये यही काम करेंगे, ये इससे एक इलेक्ट्रॉन ले लेगा, ठीक है, और क्लोरीन भी इससे एक इलेक्ट्रॉन ले लेगा, तो मतलब आप क्लोरीन के आउटर मोस्ट में कितने हो जाएंगे बेटा, क्लोरीन के आउटर मोस्ट में अब आठ हो जाएंगे और हाइड्रोजन के के में दो हो जाएंगे। तो मतलब कि यहां से हम देखेंगे कि हाइड्रोजन और क्लोरीन के बीच में दो इलेक्ट्रॉन्स की शेयरिंग हो जाएगी, ठीक है। और इस एक बॉन्ड में कितने इलेक्ट्रॉन्स रहेंगे बेटा, इस एक बॉन्ड में आपके पास दो इलेक्ट्रॉन रहेंगे। तो जब आप, मैंने अभी आपको क्या सिखाया था कि अगर आपके पास दो इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग हो रही है तो वो कौन सा बॉन्ड बनाएगा बेटा, वो बनाएगा आपका single covalent bond, single covalent bond. क्या बनाएगा बेटा, ये बनाएगा आपका सिंगल covalent bond. समझ में आ गया? अगर समझ में आ गया तो इसी बात पर रेड हार्ट चमकाइए और जल्दी से सेशन को भी लाइक कर दीजिए और जल्दी से आप इसका स्क्रीनशॉट लीजिए। ले लिया बेटा, चलिए ओके। सो हाइड्रोजन एटम के पास एक वैलेंस इलेक्ट्रॉन होता है बेटा, so it needs one more electron to complete its shell, मतलब कि स्टेबिलिटी चाहिए इसको दो इलेक्ट्रॉन के लिए। क्लोरीन के पास सात वैलेंस इलेक्ट्रॉन होते हैं तो इसको एक इलेक्ट्रॉन की जरूरत पड़ती है स्टेबल होने के लिए। तो both hydrogen atom and chlorine atom को एक एक इलेक्ट्रॉन की जरूरत है। So they will become stable by sharing one electron. तो अगर ये दोनों आपस में एक इलेक्ट्रॉन को ही शेयर कर लेंगे तो ये स्टेबल हो जाएंगे। So hydrogen atom and chlorine atom share one electron and form a hydrogen chloride molecule, ठीक है, लाइक दिस। देख लिया, देख लिया, ठीक है, देखा है नहीं देखा बताओ जरा मुझे जल्दी से, देख लिया, ओके मैम, ठीक है। तो आ, ये आपका डायग्राम, ये वाला भी कहाँ गया, ये रहा, formation of methane molecule. Next आते हैं बेटा मीथेन मॉलिक्यूल का फॉर्मेशन। अब मीथेन मॉलिक्यूल का फॉर्मेशन कैसे होगा, कार्बन के पास कितने होते हैं, कार्बन के पास कितने होते हैं, चलिए आइए मैं दिखाती हूँ आपको मीथेन मॉलिक्यूल का फॉर्मेशन।
Formation of methane, methane होती है बेटा C H four, C H four, ठीक है। तो सी एच फोर का हमें यहाँ पे बेटा क्या देखना है, फॉर्मेशन देखना है। तो अगर मैं बात करूँ बेटा यहाँ पे क्या है, कार्बन है और हाइड्रोजन है। तो कार्बन का जी कितना होता है बेटा, कार्बन का होता है six, hydrogen, helium, lithium, beryllium, boron, carbon, okay ma'am. Hydrogen का होता है वन, ठीक है, ओके डन। अब इसकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखेंगे तो बेटा वो कितनी होगी आपकी, टू कॉमा फोर, कितनी होगी, टू कॉमा फोर, मतलब बंदे को चार इलेक्ट्रॉन चाहिए एट करने के लिए, ओके। और हाइड्रोजन की इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन देखेंगे तो वन, इसको तो एक ही चाहिए, मतलब इसके के और एल में, एल में इसके पास चार हैं और इसके के में सिर्फ एक इलेक्ट्रॉन है, तो मतलब इसको तो चार लगेंगे बट इसको एक लगेगा। तो मतलब मैम ये कैसे पॉसिबल है, ये कैसे पॉसिबल होगा? तो स्टूडेंट ये पॉसिबल होगा जब कार्बन चार हाइड्रोजन के साथ वो करेगा, मतलब कि चार हाइड्रोजन एटम कार्बन को अपने इलेक्ट्रॉन शेयर करेंगे, ठीक है, और फिर कार्बन अपना एक एक इलेक्ट्रॉन शेयर कर देगा आउटर मोस्ट वाला, ठीक है। मतलब हम क्या देखेंगे बेटा, हम यहाँ पे ये चीज देखेंगे कि ये कार्बन है, कार्बन के पास कितने वैलेंस इलेक्ट्रॉन है बेटा, एक दो तीन चार, चार ही तो है ना। देखो अब हाइड्रोजन, अब ये इसको तो चार इलेक्ट्रॉन चाहिए, तो चार इलेक्ट्रॉन एक हाइड्रोजन तो इसे दे नहीं सकता, तो मतलब इसको लगेंगे चार हाइड्रोजन, ठीक है, लग जाएंगे यहाँ पे। एंड इनके पास एक एक इलेक्ट्रॉन, इनके पास एक एक इलेक्ट्रॉन है, ठीक है। तो अब हम क्या देखेंगे बेटा, अब हम लोग यहाँ पे ये चीज देखेंगे कि ये हाइड्रोजन इस कार्बन से ले लेगा, ठीक है, तो कार्बन ने शेयर कर दिया तो हाइड्रोजन के पास दो हो गए। फिर ये वाला हाइड्रोजन भी कार्बन से ले लेगा तो इसके पास भी दो हो गए, ये वाला इससे ले लेगा, इसके पास भी दो हो गए, और ये वाला इससे ले लेगा, इसके पास भी दो हो गए। अब आप बोलेंगे मैम अब तो कार्बन के पास बचे नहीं, रुको जरा, कार्बन में देखो कार्बन क्या करेगा। कार्बन बोलेगा अच्छा भैया सिर्फ हमसे हमसे ले जा रहे हो, हमें क्यों नहीं दे रहे हो इलेक्ट्रॉन, तो कार्बन इन चारों से लेगा, तो अब कार्बन के पास भी आठ इलेक्ट्रॉन हो गए, है ना। तो मतलब कि मैम यहाँ पे अगर हम देखेंगे इसका सिंपल, तो ऐसे कार्बन, हाइड्रोजन, हाइड्रोजन, हाइड्रोजन और हाइड्रोजन, कार्बन और हाइड्रोजन के बीच में क्या शेयर हुआ हुआ है बेटा, दो दो इलेक्ट्रॉन यहाँ पे शेयर हुए हुए हैं, तो मतलब कि इनके बीच में बनने वाला जो बॉन्ड है ये सारे के सारे क्या है बेटा, ये सारे के सारे हैं covalent bond. और कौन से covalent bond है बेटा, ये है आपके सिंगल covalent bond. क्या है ये, ये है सिंगल covalent bond. समझ में आया? अगर ये चीज समझ में आ गई तो इस बात पे सर रेड हार्ट चमका दो, जल्दी से सेशन को चमका दो जल्दी से, और स्क्रीनशॉट ले लो बेटा इसका, जल्दी लो, ठीक है। तो मतलब कि आपको ये पूरा पूरा समझ में आ गया है, देख रहे हो आप यहाँ पे चार हाइड्रोजन के साथ शेयरिंग होगी and they form the methane molecule, ठीक है। इजी है मीथेन मॉलिक्यूल बनाना, यस मैम। नेक्स्ट आते हैं बेटा कार्बन टेट्राक्लोराइड CCl4, आ जाओ CCl4 कैसे बनेगा, चलो इतने का तो ले लिया था ना आपने स्क्रीनशॉट, ठीक है। अब आते हैं formation of CCl4, formation of कार्बन टेट्राक्लोराइड, ये क्या होता है? सी सी एल फोर, ठीक है। तो देखो सी सी एल फोर में कार्बन है और क्लोरीन है, हम्म, कार्बन है और क्लोरीन है। कार्बन का जी कितना होता है? चार। क्लोरीन का कितना होता है बेटा? क्लोरीन का होता है आपका सत्रह, सत्रह होता है, बिल्कुल सत्रह होता है। अब अगर इसकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन की बात करी जाएगी बेटा, तो इसकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन हम देखेंगे के एल में, तो टू कॉमा जी इसका चार लिख रही हूँ मैं, आउटर मोस्ट इलेक्ट्रॉन इसका जी लिख रही हूँ मैं, सिक्स होगा ये, तो ये टू कॉमा फोर होगा, ठीक है। फिर स्टूडेंट इसकी लिखेंगे हम लोग यहाँ पे, तो ये हो जाएगा दो आठ सात के एल एम, तो मतलब एम, एम में इसके पास कितने इलेक्ट्रॉन्स हैं? सात इलेक्ट्रॉन्स हैं, मतलब कि क्लोरीन के पास सात वैलेंस इलेक्ट्रॉन है और कार्बन के पास अपने चार इलेक्ट्रॉन हैं। अब एक बात बताओ कि क्या क्लोरीन को चार इलेक्ट्रॉन की जरूरत है? बिल्कुल क्लोरीन को चार इलेक्ट्रॉन की जरूरत है, उल्टा कार्बन को चार इलेक्ट्रॉन की जरूरत है, तो क्या एक इलेक्-, एक क्लोरीन उसको दे पाएगा चार इलेक्ट्रॉन? नहीं। तो मतलब एक कार्बन को अगर आपको आठ इलेक्ट्रॉन पूरे करवाने हैं तो आप कैसे करवाओगे पूरे बेटा? चार क्लोरीन से। क्या कराओ? शेयरिंग कराओ। तो हम क्या देखेंगे बेटा यहाँ पे, ये कार्बन रहेगा आपका बीच में और चार क्लोरीन रहेंगे इसके अराउंड। ओह, कार्बन को तो बहुत स्पेशल ट्रीटमेंट मिल रहा है। तो अब बेटा कार्बन के पास तो चार इलेक्ट्रॉन ही है, बट क्लोरीन के पास कितने हैं बेटा? क्लोरीन के पास है सात, एक दो तीन चार पाँच छः सात। हम्म, यहाँ पे एक दो तीन चार पाँच छः सात, एक दो तीन चार पाँच छः सात, एक दो तीन चार पाँच छः सात। ओके, तो अब ये क्या करेंगे बेटा, अब देखो ये क्या करेंगे, ये कहेंगे कोई दिक्कत नहीं है, क्लोरीन क्या करेगा, कार्बन से एक इलेक्ट्रॉन ले लेगा और क्लोरीन हो जाएगा पूरा अपना कंप्लीट, उसके पास आठ इलेक्ट्रॉन आ जाएंगे, ठीक है। ये क्लोरीन भी ये काम करेगा और ये क्लोरीन भी यही काम करेगा और ये क्लोरीन भी यही काम करेगा। अब कार्बन के पास तो चार ही रह गए। अब आप बोलेंगे मैम अभी तो आपने सिखाया है, क्या ही दिक्कत है, कोई दिक्कत नहीं है। ये इस तरीके से यहां से ऐसे, एक मिनट रुको, ये ऐसे ले लेंगे, तो ये बना लेंगे बेटा क्या। अब आप देख रहे हो कि एक कार्बन और क्लोरीन के बीच में दो इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग हो रही है। अगर कार्बन और क्लोरीन के बीच में दो दो इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग हो रही है, मतलब इन्होंने क्या बना लिया बेटा, सिंगल covalent bond इन्होंने बना लिया। तो C, C L, C L, C L and C L, और इस एक एक बॉन्ड में कितने इलेक्ट्रॉन्स हैं बेटा, दो दो, दो दो इलेक्ट्रॉन्स हैं, मतलब कि this is the single covalent bond, single covalent bond. समझ में आया? समझ में आया नहीं समझ में आया? अगर समझ में आया तो इसी बात पर बेटा राइट हार्ट कमेंट करो जल्दी से, सेशन को भी लाइक करो और इसका स्क्रीनशॉट लो। ले लिया, आगे बढ़ जाऊं मैं तो this is the formation of C C L four, ठीक है। तो सी सी एल फोर भी आपको समझ में आ चुका है, इस डायग्राम को आप देखें और मेरा डायग्राम आप पूरी तरीके से बना के आए। अब आते हैं फॉर्मेशन ऑफ एच टू ओ। अब एच टू ओ में क्या होगा, लेट्स सी, ठीक है। तो एच टू ओ में हम देखेंगे बेटा यहाँ पे, जैसे हमने सी सी एल फोर का देखा है, ऐसे एच टू ओ को देखेंगे।
Formation of H two O मतलब कि वाटर, ठीक है। तो अब देखो इसमें क्या है, हाइड्रोजन है और ऑक्सीजन है। हाइड्रोजन का एटॉमिक नंबर कितना होता है बेटा, हाइड्रोजन का एटॉमिक नंबर होता है एक, और ऑक्सीजन का एटॉमिक नंबर कितना होता है बेटा, जल्दी बताओ, आठ, ठीक है। अब इसकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखेंगे तो इसकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन होगी वन, मतलब के में सिर्फ इसके पास एक इलेक्ट्रॉन होगा। और अगर इसकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन की बात करेंगे बेटा तो इसकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन क्या होगी, टू कॉमा जल्दी सिक्स, ठीक है। तो मतलब कि के और एल, तो एल में इसके पास छह इलेक्ट्रॉन होंगे। तो इसका मतलब मैम आपने बताया था कि अगर के में एक है तो उसमें एक लेके आप दो अगर अटेन कर पा रहे हो, अगर के आपकी आउटर मोस्ट है तो वो स्टेबल है, तो मतलब यहाँ पे इसको एक इलेक्ट्रॉन मिल जाएगा तो ये स्टेबल हो जाएगा, हो जाएगा नहीं हो जाएगा वाला, यस मैम। बट अगर इसकी बात करेंगे बेटा तो इसमें छह इलेक्ट्रॉन है तो इसको दो इलेक्ट्रॉन की और जरूरत पड़ने वाली है, ठीक है, पड़ने वाली है, यस मैम पड़ने वाली है। तो आप एक बात बताओ मुझे कि क्या इसका एक हाइड्रोजन से काम हो जाएगा? एक हाइड्रोजन से इसका काम नहीं हो पाएगा। इसको कितने हाइड्रोजन लगेंगे बेटा, इसको लगेंगे दो हाइड्रोजन, ठीक है। तो मतलब ये आपका ऑक्सीजन है और ये आपके पास हाइड्रोजन है, ठीक है। हाइड्रोजन के पास कितने हैं बेटा, हाइड्रोजन के पास एक एक इलेक्ट्रॉन है ऑलरेडी, और, अ, ऑक्सीजन के पास कितने वैलेंस इलेक्ट्रॉन है, छह, एक दो तीन चार पाँच छह, ठीक है, नहीं यार ऐसा नहीं, एक दो तीन चार पाँच छह, ठीक है। तो अब ये हाइड्रोजन क्या करेगा बेटा, हाइड्रोजन इससे ले लेगा, ले लेगा एक इलेक्ट्रॉन, ओके, और यहाँ पे हाइड्रोजन इससे ले लेगा एक इलेक्ट्रॉन। तो अब हाइड्रोजन ने तो कर लिया अपने कंप्लीट, ऑक्सीजन कैसे करेगा, ऑक्सीजन कहेगा अरे रुको जरा, क्यों टेंशन ले रहे हो, मैं भी तो लूंगा ना इन दोनों से ही। तो मतलब अब आप यहाँ पे देखो बेटा, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन के बीच में दो इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग हुई अपना अपना ऑक्टेट कंप्लीट करने के लिए। तो मतलब ऑक्सीजन और हाइड्रोजन इनके बीच में बेटा क्या था, एक ऐसा बॉन्ड आपको देखने के लिए मिला, कौन सा, सिंगल बॉन्ड। और आपको पता है एक बॉन्ड में दो इलेक्ट्रॉन का मतलब है कि ये होगा आपका single covalent bond, this is here single covalent bond. क्या हो जाएगा बेटा, ये हो जाएगा आपका सिंगल covalent bond. समझ में आ गया? अगर समझ में आ गया तो इसका स्क्रीनशॉट ले लो बेटा। इसी तरीके से आपको सारे के सारे बना कर आने हैं। अब तो आपको हो गई होगी ना प्रैक्टिस, इतने सारे करा तो रही हूँ, चलो ठीक है। तो अब हम लोग देख लेंगे बेटा, देखो इस तरीके से आपको शेयरिंग करके दिखानी है, ओके डन, ठीक है। अब आते हैं बेटा फॉर्मेशन ऑफ एन एच थ्री। देख रहे हो आप यहाँ पे, ये आपने देख लिया ना, अरे ये कौन सा था, ठीक है, यहाँ पे आपको दिख गया पूरा ये, ओके। और आप देख लो यहाँ पे दो अनशेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स भी हैं, दो पेयर भी हैं अनशेयर्ड, जो शेयर नहीं करे गए हैं, दो अनपेयर्ड हैं, इनको छोड़ो, इनको किसी और दिन, अभी आपके सिलेबस में नहीं आई है। अब आते हैं बेटा एन एच थ्री का फॉर्मेशन। एन एच थ्री में भी देखो बात करते हैं एन एच थ्री का डायग्राम। चलो तो नेक्स्ट आएगा बेटा formation of N H three ammonia.
Formation of NH3। तो NH3 में बेटा नाइट्रोजन है और हाइड्रोजन है, तो नाइट्रोजन का जी कितना होगा बेटा, नाइट्रोजन का जी होगा आपका 7, ठीक है, और आपका हाइड्रोजन का, हाइड्रोजन का जी होगा आपका 1, कितना होगा, 1 होगा। फिर स्टूडेंट्स अगर हम इसकी बात करेंगे इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन की, तो इसकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन कितनी होगी, 2, के में 2 रहेंगे, एल में बताओ 5, एल में कितने होंगे बेटा 5, मतलब इसको 3 इलेक्ट्रॉन की जरूरत है अपना ऑक्टेट कंप्लीट करने के लिए। और इसकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन देखेंगे तो के में सिर्फ एक ही होगा इलेक्ट्रॉन, क्या के में सिर्फ एक ही इलेक्ट्रॉन इसका प्रेजेंट होगा, होगा नहीं होगा, यस मैम होगा। तो अब अगर इसकी बात करेंगे बेटा नाइट्रोजन की, तो नाइट्रोजन के ऊपर 3 इलेक्ट्रॉन्स, मतलब 5 है ना, तो एक, रुको यार गलत बना रही हूँ यहाँ पे, एक मिनट रुको, नाइट्रोजन इसके अराउंड 3 हाइड्रोजन, हाइड्रोजन के पास तो एक एक इलेक्ट्रॉन है, हाइड्रोजन के पास आपका एक एक इलेक्ट्रॉन है आराम से, और नाइट्रोजन के पास कितने बेटा 5, एक दो, इसके पास एक अनपेयर्ड, अ, इलेक्ट्रॉन, मतलब कि अनपेयर्ड बोल रही हूँ, अनशेयर्ड पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन रह जाएगा। देखो तो अब क्या होगा बेटा, यहाँ से ये हाइड्रोजन इस नाइट्रोजन के साथ शेयरिंग कर लेगा एक इलेक्ट्रॉन की, ये वाला हाइड्रोजन भी यहाँ पे शेयरिंग कर लेगा, और ये वाला हाइड्रोजन भी यहाँ पे शेयरिंग कर लेगा, और एक अनशेयर्ड इलेक्ट्रॉन रह जाएगा। क्या, एक अनशेयर्ड इलेक्ट्रॉन रह जाएगा, जैसे ऑक्सीजन में 2 रह गए थे पेयर, 2 पेयर वहां पे रह गए थे, यहाँ पे एक पेयर रह जाएगा। तो मतलब कि आप देख रहे हैं यहाँ पे नाइट्रोजन है, उसके ऊपर 2 अनशेयर्ड पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन है, यहाँ पे हाइड्रोजन, यहाँ पर हाइड्रोजन और यहाँ पर हाइड्रोजन। तो नाइट्रोजन और हाइड्रोजन के बीच में 2 इलेक्ट्रॉन शेयर हुए हैं, तो इसका मतलब ये है आपका सिंगल covalent bond. यहाँ पे कितने इलेक्ट्रॉन शेयर हुए हैं बेटा, दो दो इलेक्ट्रॉन शेयर हुए हैं ना, तो they form single covalent bond, they form single covalent bond. समझ में आया? अगर ये चीज चमकी तो इस बात पर रेड हार्ट भी चमका देते तो मुझे बहुत ज्यादा अच्छा लग जाता। जल्दी से चमकाइए इस बात पर रेड हार्ट, चलिए स्क्रीनशॉट लीजिए, ठीक है। दिख गया अमोनिया का वो फॉर्मेशन, ओके मैम दिख गया अमोनिया का हमें यहाँ पे फॉर्मेशन, ठीक है, देख लिया, ओके। नेक्स्ट आते हैं बेटा डबल बॉन्ड। तो यहाँ पे हमारा सिंगल covalent bond खत्म होता है, अब शुरू होती है डबल बॉन्ड की कहानी। डबल बॉन्ड का मतलब क्या है, क्या बताया था मैंने आपको कि वहां पे 4 इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग हुई, मतलब कि 2 पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन की वहां पे शेयरिंग हमें देखने को मिलेगी और 2 एटम्स के बीच में 2 बॉन्ड्स होंगे। तो a double covalent bond consist of 2 pair of shared electrons. In other words a double bond is formed by the sharing of 2 pair of electrons between 2 atoms. As I have told you कि डबल बॉन्ड का मतलब क्या है बेटा, कि 2 एटम्स के बीच में आपके 4 इलेक्ट्रॉन या फिर 2 पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन शेयर करे गए हैं। A double covalent bond is formed by sharing of 4 electrons, ठीक है। तो ये हम देखते हैं कि जो आपका डबल covalent bond होगा बेटा वो कब बनता है, वो कब बनता है, शेयरिंग ऑफ 4 इलेक्ट्रॉन से बनता है between 2 atoms, each atom contributing 2 electrons for sharing. और जो वो 2 इलेक्ट्रॉन्स है बेटा उसमें से एक एक एटम जो होगा वो 2 इलेक्ट्रॉन्स को शेयर करेगा। A double bond is actually a combination of 2 single bonds. वही बताया मैंने आपको, ऐसे 2 सिंगल बॉन्ड का कॉम्बिनेशन होता है डबल बॉन्ड, जिसको हम ऐसे डैश से रिप्रेजेंट करते हैं। Okay, by putting 2 short lines, ऐसे 2 शॉर्ट लाइंस, जैसे मान लो मैं ऑक्सीजन की बात करूं, ऑक्सीजन और ऑक्सीजन के बीच में आप अगर ऐसे 2 शॉर्ट लाइंस दिखाएंगे। तो ये दो शॉर्ट लाइंस क्या होंगी बेटा आपकी, ये होंगी आपकी double covalent bond, double covalent bond. समझ में आया? ओके। फॉर एग्जांपल O2, देखो यहाँ पे O2 की बात कर रहे हैं बेटा, तो O2 को हम ऐसे लिखते हैं, तो ये हमें क्या बताता है कि ये है आपका डबल covalent bond. तो सबसे पहले हम देखेंगे बेटा आपका क्या, O2 का फॉर्मेशन ऑफ O2 molecule, ठीक है, ऑक्सीजन के मॉलिक्यूल का फॉर्मेशन। आपको क्या लगता है ऑक्सीजन क्या फ्री एग्जिस्ट करता होगा? बताओ। नहीं, क्योंकि उसको दो इलेक्ट्रॉन्स की जरूरत है स्टेबिलिटी गेन करने के लिए। तो वो हमेशा तलाश में रहता है कि कोई ऐसा एटम मिल जाए, कोई ऐसा, अ, मतलब कोई भी मिल जाए जो उसको दो इलेक्ट्रॉन्स दे दे, ठीक है। तो हम क्या देखेंगे बेटा यहाँ पे, हम क्या देख रहे हैं, formation of oxygen molecule, formation of oxygen molecule O2, ठीक है। O2 का फॉर्मेशन देखेंगे बेटा हम यहाँ पे। अब आपको पता है यहाँ पे दो ऑक्सीजन एटम्स की शेयरिंग हो रही है, कितनी, दो ऑक्सीजन एटम की शेयरिंग हो रही है। तो एक ऑक्सीजन ये रहा, एक ऑक्सीजन ये रहा। अब इसकी जी की बात करेंगे बेटा, तो इसका जी कितना हो जाएगा जल्दी बताओ। ऑक्सीजन का जी कितना होता है, 8, इसका भी 8। इसकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन के और एल में बात करेंगे तो 2 6, इसकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन के और एल में बात करेंगे तो 2 6। हम्म, तो आपको दो इलेक्ट्रॉन की रिक्वायरमेंट यहाँ पे रहने वाली है। तो अब हम देखेंगे बेटा इसके पास आउटर मोस्ट में कितने इलेक्ट्रॉन्स प्रेजेंट है, इसके पास आउटर मोस्ट में चार, वो छह इलेक्ट्रॉन्स प्रेजेंट है, ठीक है। ये रहा 1 2 3 4 5 6, 1 2 3 4 5 6। तो अब एक बात बताओ, अगर इसको दो इलेक्ट्रॉन ये दे देगा तो कोई बुरी बात हो जाएगी? नहीं, बिल्कुल नहीं होगी मैम। तो ये दो इलेक्ट्रॉन ले लेता है इससे। फिर ये बोलता है अगर यार तुमने मेरे ले लिए तो मुझे भी दे दो जरा, तो ये कहता है चलो ठीक है आप भी ले लो। तो इस तरीके से आप देख रहे हो बेटा ऑक्सीजन और ऑक्सीजन के बीच में दो दो इलेक्ट्रॉन्स की शेयरिंग हुई है। और आपको पता है एक बॉन्ड में सिर्फ दो इलेक्ट्रॉन ही शेयर हो सकते हैं, और यहाँ पे चार इलेक्ट्रॉन शेयर हुए हैं, तो मतलब कि दो बॉन्ड है ऑक्सीजन के बीच में, ऑक्सीजन ऑक्सीजन के बीच में यहाँ पे बेटा दो बॉन्ड हैं, और इन दोनों बॉन्ड में एक एक में दो इलेक्ट्रॉन्स हैं, दो इसमें और दो इसमें। तो मतलब ये कौन सा बॉन्ड है बेटा, ये है आपका double covalent bond, double covalent bond. समझ में आ गया? समझ में आ गया डबल covalent bond कैसे बना? चलो स्क्रीनशॉट लो आप इसका, लो जल्दी से, ठीक है। तो ये तो आपको समझ में आ गया, ओके डन। देखो इस डायग्राम को, और कितने अनपेयर्ड रह गए, कितने वाला अनशेयर्ड रह गए, 2 पेयर्स ऑफ अनशेयर्ड रह गए ना। देखो यहाँ पे, यहाँ पे सिर्फ दो ने ही पार्टिसिपेट किया शेयरिंग में, ठीक है, बट ये जो थे ये तो अनशेयर्ड रह गए ना, याद रखना ये बात भी, ठीक है। तो समझ में आ गया? ओके मैम समझ में आ चुका है। नेक्स्ट आते हैं बेटा CO2 molecule का फॉर्मेशन देखेंगे। किसका देखेंगे अब हम लोग? CO2 molecule का फॉर्मेशन देखेंगे। तो चलिए नेक्स्ट हेडिंग लगाइए आप, कौन सा? फॉर्मेशन ऑफ CO2। क्या? Formation of CO2।
फॉर्मेशन ऑफ CO2। तो CO2 का हम लोग यहाँ पे बेटा फॉर्मेशन देखेंगे तो आपको पता है यहाँ पे कार्बन है और ऑक्सीजन है, ठीक है। तो कार्बन की बात करेंगे तो बेटा कार्बन का जो जी होता है, मतलब कि एटॉमिक नंबर होता है, वो होगा 6, ठीक है, एटॉमिक नंबर हो जाएगा इसका 6। फिर स्टूडेंट अगर हम लोग बात करेंगे किसकी, इसकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन की, तो वो हो जाएगा 2 और 4, मतलब कि एल में इसके पास 4 इलेक्ट्रॉन होंगे, तो 4 इलेक्ट्रॉन कहीं से भी इसको दिलवा दो, ठीक है। अब ऑक्सीजन की बात करेंगे बेटा, तो ऑक्सीजन में आप देखेंगे यहाँ पे तो ऑक्सीजन का जी होता है आपका 8 और इसकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन हो जाएगी 2 और 6, मतलब एल में इसके पास 6 हैं, तो मतलब इसको कहीं से 2 इलेक्ट्रॉन दिलवा दो, हम्म, इसको 2 दिलवा दो और इसको 4 दिलवा दो। तो आप कैसे दिलवाओगे, ये 2 इलेक्ट्रॉन चलो शेयर कर भी देगा, है ना, तो इसके पास तो फिर भी कमी पूरी नहीं होगी ना, क्योंकि इसको 2 और चाहिए, 8 करने हैं ना इसको अपने। तो अब क्या होगा, अब होगा ऐसा कि कुछ कि यहाँ पर कार्बन होगा बीच में और शेयरिंग करेंगे 2 इलेक्ट्रॉन, वो 2 ऑक्सीजन। अब ऑक्सीजन के पास कितने हैं बेटा, ऑक्सीजन के पास है 6, 1 2 3 4 5 6, यहाँ पर 1 2 3 4 5 6, और कार्बन के पास है 4, 1 2 3 4। तो अब क्या होगा बेटा, अब कुछ ऐसा होगा कि मैंने ये वाले डॉट्स गलत लगा दिए, रुक जाओ, 1 2 3 4। तो अब ऐसा होगा बेटा कि ये ऑक्सीजन को 2 इलेक्ट्रॉन्स चाहिए थे, तो ये तो इससे ले लेगा कार्बन से, ये वाला भी कार्बन से ले लेगा। अब कार्बन के पास तो कुछ नहीं बचा, तो अब आप बोलेंगे नहीं नहीं मैम बचा है, मैं बोलूंगी क्या, अरे मैम ये दोनों से ले लेगा ना, दो दो इलेक्ट्रॉन, तो मतलब कार्बन के पास भी कितने हो जाएंगे बेटा, 8 इलेक्ट्रॉन्स हो जाएंगे। तो इसका मतलब देखो कार्बन और ऑक्सीजन के बीच में 4 इलेक्ट्रॉन्स की शेयरिंग हुई है और 2 अनशेयर्ड पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स रह गए हैं, ठीक है। तो हम ये देखेंगे कार्बन और ऑक्सीजन के बीच में 2 बॉन्ड आएंगे और इन दोनों बॉन्ड्स में क्या होगा बेटा, यहाँ पे आपके पास आप देखेंगे यहाँ पे इस तरीके से आपके इलेक्ट्रॉन्स रहने वाले हैं, ठीक है। तो this is the CO2 molecule. क्या बेटा ये हो जाएगा आपका CO2 का मॉलिक्यूल। स्क्रीनशॉट ले लीजिए और इसके ऊपर आपको पता है यहाँ पे आपको ये दो दो पेयर आप दिखा सकते हैं जो अनशेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स के हैं। चलिए आगे बढ़े, ओके ठीक है, समझ में आ गया, ओके मैम आ गया। देखो आप यहाँ पे, ठीक है, तो आप देख रहे हैं 2 डबल बॉन्ड आ रहे हैं यहाँ पे, ठीक है, 2 डबल बॉन्ड आपके आ रहे हैं। नेक्स्ट आते हैं बेटा आपका formation of ethene molecule. Ethene होता है बेटा आपका सी टू एच फोर, क्या, सी टू एच फोर। तो let's see how ethene formed. ये आता है देखो आपको इथीन, इथेन, इथाइन, इनका फॉर्मेशन जरूर आएगा पूछने के लिए, क्योंकि बच्चों को ये टफ लगता है, बट अगर आप मेरे साथ कवर कर रहे हैं तो आप देख लो क्या ही टफ है, कुछ नहीं टफ है। क्या है फॉर्मेशन ऑफ, क्या देखेंगे बेटा, इथीन का फॉर्मेशन देखेंगे which is C two H four, ठीक है। तो सबसे पहले जो चीज़ आपको इसमें समझनी है वो चीज़ें ये है कि भाई आपको पता होना चाहिए कि आपका इसमें पा-, इसमें आपके पास कार्बन है और हाइड्रोजन है, ठीक है, यस मैम। तो अब बेसिकली बेटा ये आयोनिक कंपाउंड है, आपको ये चीज़, वो सॉरी ये कोवेलेंट कंपाउंड है, आपको ये चीज़ तो दिख ही रही है, कोई दो नॉन मेटल्स हैं। तो कार्बन का एटॉमिक नंबर कितना होता है बेटा, कार्बन का एटॉमिक नंबर होता है 6 और हाइड्रोजन का एटॉमिक नंबर कितना होता है 1, ठीक है, यस मैम। अगर मैं इसकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन को लिखूं तो आपको पता है बेटा के शेल और एल शेल में, के में आपके 2 इलेक्ट्रॉन्स आ सकते हैं और एल में इसके 4 इलेक्ट्रॉन आएंगे मैक्सिमम, और इसके सिर्फ के में रहेंगे वो भी एक इलेक्ट्रॉन। तो इसका मतलब अगर इनको ऑक्टेट कंप्लीट करना है तो कार्बन को चार चाहिए और हाइड्रोजन को एक चाहिए। चलिए आइए देखते हैं कैसे करते हैं। देखो तो बेटा हम देखते हैं सी टू एच फोर में दो कार्बन है ना आपके, यस मैम दो कार्बन है, दो आपके कार्बन है, और कितने हाइड्रोजन है, चार है ना, एक दो तीन चार। बेटा जिस तरीके से मैं आपको ये स्ट्रक्चर्स बनाने सिखा रही हूँ आपको ऐसे ही सीखने हैं, क्योंकि एनसीईआरटी के अंदर ऐसे ही गिवन है। समझ गए वाला पॉइंट आप लोग, इसको आपको ध्यान में रखनी है बात। ओके यस मैम, तो आपको ये अच्छे से आना चाहिए। अब आपको पता है बेटा कि कार्बन की इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन कितनी होती है बेटा, टू और फोर, तो मतलब आउटर मोस्ट में इसके पास फोर इलेक्ट्रॉन है। तो आपको पता है आउटर मोस्ट के जो इलेक्ट्रॉन होते हैं, जो वैलेंस इलेक्ट्रॉन होते हैं, उनको हम लोग दिखाते हैं डॉट्स वगैरह से। तो एक दो एक दो तीन चार, एक दो तीन चार, यस मैम ठीक है, हो गई है भाई, थोड़ा बड़ा कर देते हैं इनको। हाइड्रोजन के पास कितना होता है बेटा, एक एक होता है। चलिए भाई हाइड्रोजन के पास हो गया एक एक इलेक्ट्रॉन। अब हम देखेंगे बेटा हाइड्रोजन जो है वो कार्बन से एक एक इलेक्ट्रॉन ले लेगा, ये हाइड्रोजन भी कार्बन से इलेक्ट्रॉन ले लेगा और ये हाइड्रोजन भी कार्बन से इलेक्ट्रॉन ले लेगा, ऐसे ये हाइड्रोजन भी ले लेगा बेटा और ये हाइड्रोजन भी ले लेगा। ठीक है, ये गोले इसलिए बना रही हूँ बेटा जिससे आपको आसानी हो, आप शेयरिंग को दिखा सकें। ओके यस मैम, नेक्स्ट आपको पता है बेटा कार्बन को कितने इलेक्ट्रॉन चाहिए। देखो कार्बन को आउटर मोस्ट में एट करने पड़ेंगे, चार ये किसी को दे तो सकता नहीं है, तो इसको चार मिल जाए कहीं से। तो ये क्या होगा बेटा, ये हाइड्रोजन से एक एक इलेक्ट्रॉन ले लेगा और फिर कार्बन से जितनी कमी होगी उतनी पूरी करेगा। तो हम ये देखेंगे बेटा ये अपना एक एक इलेक्ट्रॉन जितना इसको दिया है हाइड्रोजन को दोनों से ले लेगा। अब क्या करेगा बेटा, ये दो इलेक्ट्रॉन जो है ये लेगा कार्बन से। अब देखो आप कार्बन के पास कितने इलेक्ट्रॉन है, एक दो तीन चार पाँच छह सात आठ, हो गए कार्बन के आठ इलेक्ट्रॉन। यस मैम, अब इस कार्बन की बात करूँ बेटा तो कार्बन दो इलेक्ट्रॉन लेगा हाइड्रोजन से, तो अब कितने हैं, एक दो तीन चार पाँच छह, और दो लेगा बेटा इस वाले कार्बन से। हो गए नहीं हो गए आठ दोनों के पास? यस मैम। तो हम यहाँ पे देख रहे हैं बेटा कार्बन और कार्बन के बीच में चार इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग हुई है, और आपको पता है एक बॉन्ड में कितने इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, दो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। तो कार्बन कार्बन हाइड्रोजन हाइड्रोजन। अब देखो बेटा अगर मैं यहाँ पे आपको बॉन्ड्स दिखाऊंगी तो आप बॉन्ड्स में यहाँ पे एक चीज ऑब्जर्व करेंगे कि कार्बन और कार्बन के बीच में डबल बॉन्ड आएगा। क्यों आएगा डबल बॉन्ड बेटा? क्योंकि यहाँ पर चार इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग हुई है और एक इलेक्ट्रॉन में आप मतलब एक बॉन्ड में आपके दो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, और कार्बन हाइड्रोजन के बीच में आपका सिंगल सिंगल बॉन्ड रहेगा क्योंकि कार्बन और हाइड्रोजन के बीच में सिर्फ एक एक इलेक्ट्रॉन शेयर हुआ है, मतलब कि इसने एक और उसने एक, मतलब दो इलेक्ट्रॉन की ही शेयरिंग हुई है। ये चीज तो आपको पता है ना कि भाई सिंगल बॉन्ड में आपके दो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, इस तरीके से दो हैं तो चार होंगे, तीन है तो छह होंगे, ये बात आप अच्छे से जानते हैं बेटा। तो इस तरीके से आपको इथीन का फॉर्मेशन दिखाना था। डन, स्क्रीनशॉट ले लो यार, इससे ज्यादा आसान क्या ही लोगे।
चलो so student formation of ethene में हम लोग देखेंगे यहाँ पे कि ethene is a covalent compound. Ethene बेटा एक कोवेलेंट कंपाउंड होता है made up of two carbons, दो कार्बन एटम का और चार हाइड्रोजन एटम का, और इसका फॉर्मूला होता है सी टू एच फोर। देखो इन्होंने बेटा इस तरीके से दिखा रखा है, इन्होंने यहाँ पे सर्कल नहीं बना रखे, बट आप यहाँ पे सर्कल बनाकर दिखाएंगे तो आपके लिए कन्वीनियंट होगा उसको बनाना, क्योंकि आपको नहीं समझ में आएगा फिर आपको कैसे ड्रॉ करनी है चीज़ें, है ना, आप इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग में घबरा जाएंगे। सो स्टूडेंट आप देख रहे हो यहाँ पे दो कार्बन के एटम्स हैं, चार हाइड्रोजन के एटम्स हैं बेटा, उन्होंने मिलकर बना दिया इथीन का मॉलिक्यूल, ठीक है। In ethene molecule we have one carbon carbon double bond, बेटा कार्बन कार्बन के बीच में एक डबल बॉन्ड होता है, और फोर सिंगल बॉन्ड होते हैं बेटा कार्बन और हाइड्रोजन के बीच में। समझ में आ गया वाला पॉइंट है, नहीं समझ में आया बेटा? इतना आसान है, क्या ही टफ है? हाँ भाई टफ है कुछ। नेक्स्ट आते हैं बेटा आपका किस पे, ट्रिपल बॉन्ड पर। तो जैसे अभी हम लोगों ने क्या देखा है, सिंगल covalent bond और डबल covalent bond, अब हम लोग देखेंगे ट्रिपल covalent bond. तो देखते हैं, चलिए आइए, ट्रिपल covalent bond. देखिए जैसे कि आप ये जानते हैं बात कि कोवेलेंट बॉन्ड्स बन कैसे रहे हैं बेटा, शेयरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन से बन रहे हैं, है ना, म्यूचुअल शेयरिंग हो रही है इलेक्ट्रॉन्स के दो एटम्स के बीच में, तब आपके covalent bonds बन रहे हैं। अब ट्रिपल covalent bond का मतलब क्या है बेटा, यहाँ पे अभी मैंने आपको पीछे क्या चीज सिखाई थी कि यहाँ पर आपकी कितनी इलेक्ट्रॉन्स की शेयरिंग होने वाली है, यहाँ पे थ्री पेयर्स ऑफ इलेक्ट्रॉन्स की शेयरिंग यहाँ पे हमें देखने के लिए मिलेगी। हम्म, तो यहाँ पे शेयरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन कितने रहेंगे, शेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स, लेट्स सी, यहाँ पे शेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स रहेंगे आपके कितने बेटा, थ्री पेयर। तो थ्री पेयर का मतलब क्या, अगर नंबर में बात करेंगे तो सिक्स इन नंबर, मतलब कि सिक्स इलेक्ट्रॉन्स, ठीक है। जैसे आपने एक चीज ऑब्जर्व करी कि सिंगल covalent bond के अंदर आपके दो इलेक्ट्रॉन्स की शेयरिंग हुई थी, मतलब कि वन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग हुई थी। फिर डबल कोवेलेंट के अंदर बेटा आपकी कितने की शेयरिंग हुई थी, वहां पे दो पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग हुई थी, मतलब कि टोटल फोर इलेक्ट्रॉन्स की शेयरिंग हुई थी। अब हम लोग देख रहे हैं ट्रिपल covalent bond को, जहां पर आपको याद रखना है कि यहाँ पे थ्री पेयर्स ऑफ इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग होगी और यहाँ पे पेयर में तीन होंगे बट नंबर में आपको छह इलेक्ट्रॉन्स रहने वाले हैं। डन, ओके मैम, समझ में आया वाला पॉइंट आप लोगों को। फिर हम देखते हैं बेटा हम लोग थ्री मतलब ट्रिपल बॉन्ड को कैसे रिप्रेजेंट करते हैं, ऐसे स्मॉल थ्री ऐसे लाइंस डैशेस से, ठीक है। और इसके एग्जाम्पल मैं यहाँ पे ले लेती हूँ बेटा किसका, एन टू का। तो मतलब आप ये बोलना चाह रही हैं कि जो एन टू का मॉलिक्यूल है वो एक आ, क्या है, ट्रिपल covalent bond को रखता है, बिल्कुल। तो आइए देखते हैं स्टूडेंट कैसे रखता है। तो आपको ये चीज़ पता है बेटा कि नाइट्रोजन का अगर मैं एटॉमिक नंबर की बात करूंगी तो नाइट्रोजन का देखो दो नाइट्रोजन है ना आपके यहाँ पे, तो नाइट्रोजन का एटॉमिक नंबर रहेगा आपका सेवन। तो इसकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन कितनी हो जाएगी बेटा, के और एल में बात करेंगे तो टू और फाइव, कितनी, टू और फाइव बाई सेवन है ना। तो मतलब इसके आउटर मोस्ट में पांच इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट हैं, तो मतलब इसके पास कितने वैलेंस इलेक्ट्रॉन है, पांच वैलेंस इलेक्ट्रॉन है, है या नहीं है? यस मैम है। अब हम देखेंगे बेटा यहाँ पे आपके पास एन है, ये वाला है, सेम ही रहेगा ये आपका सेवन, और इसकी भी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन टू और फाइव, के और एल में। समझ में आ गया? ओके, ये चीज आपको समझ में आ गई। तो मतलब कि इसके एट इलेक्ट्रॉन्स कंप्लीट करने के लिए इसको थ्री इलेक्ट्रॉन्स की जरूरत है, है या नहीं? देखो आपको ये चीज पता है बेटा कि आउटर मोस्ट शेल में आउटर मोस्ट शेल में, अगर वो आपके आउटर मोस्ट शेल के नहीं है तो ठीक है, अगर के एज आउटर मोस्ट शेल है तो उसमें आपके सिर्फ दो इलेक्ट्रॉन्स चाहिए आपको, बट अगर कोई और सी एल एम है तो मतलब कि उसमें आपको क्या लगेगा बेटा, एट इलेक्ट्रॉन्स लगेंगे, ठीक है, स्टेबल करने के लिए। तो हम ये देखेंगे बेटा यहाँ पे ये तीन इलेक्ट्रॉन्स की जरूरत इसको है और इसको भी है, तो इसका मतलब ये शेयरिंग करेंगे कितनी, तीन तीन इलेक्ट्रॉन की, तो थ्री प्लस थ्री कितने, सिक्स इलेक्ट्रॉन्स, कितने हो जाएंगे बेटा ये, सिक्स इलेक्ट्रॉन। तो हम यहाँ पे क्या देखेंगे बेटा कि यहाँ पे नाइट्रोजन है आपके पास, हाँ यहाँ पर आपके पास नाइट्रोजन है, और नाइट्रोजन पर क्या है बेटा, नाइट्रोजन के पास आपके थ्री इलेक् वो एक दो तीन चार पाँच, कितने हैं, पांच इलेक्ट्रॉन है, है या नहीं है, मानते हो नहीं मानते हो इस बात को, यस मैम मानते हैं, ठीक है। फिर दूसरे वाले नाइट्रोजन के पास भी सेम रहेंगे, एक दो तीन चार पाँच, ठीक है। अब हम ये चीज ऑब्जर्व करते हैं बेटा, क्या चीज हम लोग ऑब्जर्व करते हैं कि इस नाइट्रोजन को तीन इलेक्ट्रॉन की जरूरत है, तो ये क्या करेगा, ये उस नाइट्रोजन से बोलेगा कि भाई मेरे को प्लीज तू तीन इलेक्ट्रॉन दे दे, तो वो बोलेगा चलो यार ठीक है मैं आपको तीन इलेक्ट्रॉन दे भी दूंगा, तो मेरे पास मेरे इलेक्ट्रॉन्स का क्या होगा, तो हम उसको कहेंगे शांति, कोई दिक्कत की बात नहीं है, अगर ये तुमसे तीन इलेक्ट्रॉन ले रहा है तो तुम भी इससे तीन इलेक्ट्रॉन ले लो। हाँ, तो मतलब यहाँ पर ये इससे तीन इलेक्ट्रॉन ले लेगा और ये वाला नाइट्रोजन भी इससे तीन इलेक्ट्रॉन ले लेगा। तो मतलब यहाँ पर आप देख रहे हैं बेटा कि कितने इलेक्ट्रॉन शेयर हुए हैं, यहाँ पे ये छह इलेक्ट्रॉन्स की शेयरिंग हुई है और एक एक पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन आपका अनशेयर्ड रह गया है, ठीक है। मैंने आपको ये बताया नहीं था कि अभी चलो अभी आ, बताते हैं बाद में, सिलेबस में है नहीं वो, बट फिर भी मैं आपको बता दूंगी, ठीक है। तो हम यहाँ पे देखेंगे बेटा, अगर आपको पता है कि एक बॉन्ड में दो इलेक्ट्रॉन शेयर होते हैं, तो यहाँ पे छह हुए हैं तो मतलब कि तीन बॉन्ड, और इनमें क्या है बेटा, इनमें आपका एक एक इलेक्ट्रॉन है, मतलब दो दो इलेक्ट्रॉन है यहाँ पे ऐसे, और हम देखेंगे यहाँ पे कि दो इलेक्ट्रॉन अनशेयर्ड रह गए, तो मतलब क्या आप देख रहे हैं यहाँ पे नाइट्रोजन और नाइट्रोजन के बीच में क्या है बेटा, नाइट्रोजन और नाइट्रोजन के बीच में तीन बॉन्ड होते हैं। कितने होते हैं बेटा, तीन बॉन्ड होते हैं। समझ गए वाला पॉइंट। तो ये होता है आपका N2 का मॉलिक्यूल। तो N2 का मॉलिक्यूल आपको समझ में आ गया, आ गया नहीं आ गया? अगर समझ में आ गया तो इसी बात पर रेड हार्ट कमेंट करिए और जल्दी से सेशन को भी लाइक कर दीजिए। आप पहले इतने का स्क्रीनशॉट ले लो, ले लिया, ठीक है, ओके। तो triple covalent bond consist of three pairs of shared electron. तो ट्रिपल covalent bond में हम देखते हैं बेटा थ्री पेयर होते हैं किसके, वैलेंस इलेक्ट्रॉन के, ठीक है, थ्री पेयर ऑफ वैलेंस मतलब कि shared electron, shared shared, okay. So in other words a triple bond is formed by the sharing of three pair of electrons in between two atoms. तो हम ये बोल सकते हैं कि दो एटम्स के बीच में यहाँ पे क्या होता है बेटा, यहाँ पे थ्री पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स की शेयरिंग होती है। Since three pair of electrons are equal to six electron, हम ये देखते हैं बेटा कि जो आपके थ्री पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन होते हैं वो किसके इक्वल होते हैं बेटा, वो सिक्स इलेक्ट्रॉन के इक्वल होते हैं, ठीक है। So we can also say that कि triple bond is formed by sharing of six electrons between two atoms, each atom contributing three electrons for sharing. और हम यहाँ पे देख रहे हैं कि एक एक एटम जो है वो तीन तीन इलेक्ट्रॉन्स को शेयर कर रहा है। समझ में आया? अगर ये चीज समझ में आई है ना तो इसी बात पे जल्दी से रेड हार्ट चमकाइए, क्योंकि आपको पता है मैम को आपका रेड हार्ट कितना ज्यादा पसंद है। हाँ चलिए, तो आप देखेंगे triple bond is actually a combination of three single bonds. तो आपको पता है बेटा ट्रिपल बॉन्ड बेसिकली क्या है, तीन सिग्मा मतलब थ्री सिंगल बॉन्ड्स का क्या है बेटा, ये कॉम्बिनेशन है, so it is represented by putting three short lines. तो तीन शॉर्ट लाइंस को हम ऐसे दिखा के बता देते हैं कि भाई there is a triple bond, ठीक है। नाइट्रोजन मॉलिक्यूल जैसे N2 consist of triple bond, so it can be written as, तो हम इसको कैसे लिख सकते हैं बेटा, हम लोग इसको लिख सकते हैं एन और एन और उसके बीच में तीन bond. Ethyne molecule, ethyne molecule is also contain a triple bond, ठीक है, ये भी आपका ट्रिपल बॉन्ड को कंटेन करता है। अभी बताऊंगी मैं आपको, जैसे अभी मैंने आपको इथीन पढ़ाया था, पढ़ाया था नहीं पढ़ाया था बताओ जरा, अभी पीछे पढ़ाया था ना मैंने आपको ये। अब ऐसे अभी आपको मैं इथाइन का भी बताऊंगी, इसका फॉर्मूला होगा आपका सी टू एच टू। तो अब आप बोलेंगे हम सी टू एच टू कैसे होगा, बताऊंगी मैं आपको। देखो तो अब आते हैं formation of N two molecule, जो अभी अभी मैंने आपको सिखाया है, ठीक है, अभी अभी बिल्कुल वो एग्जाम्पल ही मैंने उसी से सेट किया था ट्रिपल बॉन्ड का, ठीक है। सो नाइट्रोजन एटम जो होता है वो काफी रिएक्टिव होता है बेटा, वो कभी भी फ्री नहीं रह सकता। क्यों? क्योंकि उसके पास उसके आउटर मोस्ट मतलब शेल में तीन इलेक्ट्रॉन की कमी हो रखी है, तो वो एकदम से तीन इलेक्ट्रॉन कंप्लीट करना चाह रहा है, तो वो तीन इलेक्ट्रॉन कंप्लीट करने के लिए क्या करेगा बेटा, एकदम से रिएक्टिव हो जाएगा। It does not have stable electron arrangement of an inert, inert gas. तो इस वजह से ये एक इनर्ट गैस वाली स्टेबल कॉन्फ़िगरेशन लाने के लिए क्या करता है बेटा, एकदम से रिएक्ट कर जाता है, तो इसलिए काफी रिएक्टिव होता है। Nitrogen gas therefore does not consist of single atom, but nitrogen gas जो होती है बेटा उसमें कोई सिंगल एटम प्रेजेंट नहीं होता, उसमें N2 के मॉलिक्यूल्स प्रेजेंट होते हैं जो स्टेबल होते हैं। क्या? It consist of more stable N2 molecules, ठीक है। तो N2 molecules में आपको पता चल गया ये स्टेबल है क्योंकि इनके पास एट एट इलेक्ट्रॉन्स आ चुके हैं इनकी आउटर मोस्ट शेल के अंदर। और कैसे आए हैं बेटा? After sharing the three three electrons from each of the atoms, समझ गए? Okay, next the atomic number of nitrogen is seven. आपको ये चीज पता है बेटा कि नाइट्रोजन का एटॉमिक नंबर सेवन होता है। Yes ma'am. So its electronic configuration is two comma five. तो इसकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन कितनी रहेगी बेटा? इसकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन रहेगी टू कॉमा फाइव की, मतलब कि इसके पास के में दो और एल में पांच। This means that nitrogen atom has a five electrons in the outermost shell, और उसके लास्ट शेल में बेटा कितने हैं? पांच इलेक्ट्रॉन्स प्रेजेंट हैं। तो आठ तो नहीं है ना पूरे, पांच हैं। ऑक्टेट कंप्लीट करना है, आठ इलेक्ट्रॉन लाने हैं जब ही स्टेबल होगा। So since nitrogen atom has five electrons in its outermost shell, it needs three more electron. हम ये देखते हैं बेटा इसको तीन इलेक्ट्रॉन की और जरूरत है जिससे ये एट इलेक्ट्रॉन स्ट्रक्चर, मतलब जो इनर्ट गैस की इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन होती है उसको अचीव कर सके, ठीक है। Yes ma'am. So two nitrogen atom combine together by sharing three electrons. हम ये देखते हैं बेटा कि दो नाइट्रोजन एटम्स जो होते हैं वो एक दूसरे के साथ कंबाइन करते हैं और तीन इलेक्ट्रॉन्स को शेयर करते हैं, मतलब दोनों, वो भी करेगा एक नाइट्रोजन, दूसरा नाइट्रोजन भी करेगा, ठीक है। तो हम देखेंगे बेटा यहाँ पे नाइट्रोजन के पास तीन इलेक्ट्रॉन, ये वाले भी नाइट्रोजन के पास तीन इलेक्ट्रॉन, दोनों ने आपस में शेयर कर दिए, तो यहाँ पे दोनों के बीच में छह इलेक्ट्रॉन शेयर हो गए। और आप देखना ये दो जो हैं ये आपके दो अनपेयर्ड, मतलब कि दो अनशेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स के पेयर हैं, तो ट्रिपल बॉन्ड आपको बीच में देखने के लिए मिल जाएगा।
ठीक है, okay done. Next, since the nitrogen atom share three pair of electrons among themselves, the bond between them is called triple covalent bond. अब हमने ये चीज देखी कि जो आपके नाइट्रोजन एटम्स हैं बेटा, उन्होंने तीन तीन इलेक्ट्रॉन्स को शेयर किया है, तो इसलिए उनके बीच में किस चीज का फॉर्मेशन हुआ है बेटा, ट्रिपल बॉन्ड का फॉर्मेशन हुआ है। और in the nitrogen gas molecule the two nitrogen atom are held together by a triple bond. समझ में आ गया? Nitrogen gas N two is diatomic. N two जो होती है बेटा, ये आपकी एक डायटोमिक गैस होती है and there is a triple covalent bond, और इनके बीच में क्या होता है बेटा, ट्रिपल covalent bond प्रेजेंट होता है between the two atoms of a nitrogen molecule. समझ में आ गया? ओके मैम, तो मतलब नाइट्रोजन का अगर आपको स्ट्रक्चर आ गया तो आप बना देंगे। नेक्स्ट आते हैं बेटा इथाइन। इथाइन में बेटा आप देख रहे हैं सी टू एच टू, ठीक है, तो लेट्स सी कि how C two H two form. चलिए तो नेक्स्ट हेडिंग क्या डालेंगे बेटा आप लोग, formation of ethyne, C two H two, ठीक है। तो सी टू एच टू की बात करेंगे बेटा, तो आप देख रहे हैं स्ट्रक्चर में आपके पास सी, अ, दो कार्बन है और दो हाइड्रोजन है, है या नहीं है? ओके ठीक है। तो अब आप देख रहे हैं कि मैम इथाइन में कैसे ट्रिपल बॉन्ड प्रेजेंट है, मैं आपको बताती हूँ। देखो दो कार्बन है आपके पास और दो हाइड्रोजन है, ठीक है। अब आपको एक चीज अच्छे से पता है बेटा, मैं यहाँ पे साइड में लिख दूँ तो कि आपके पास जो कार्बन होता है इसका एटॉमिक नंबर कितना होता है, ये होता है आपका कितना, सिक्स, ठीक है। कितना होता है बेटा, सिक्स होता है। तो अगर इसका एटॉमिक नंबर बेटा सिक्स होता है तो हम यहाँ पे क्या देखते हैं कि इसकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन होती है टू और फोर, मतलब कि के और एल। एल में इसके पास चार इलेक्ट्रॉन होते हैं, तो मतलब हम बोल सकते हैं कि इसके आउटर मोस्ट में चार इलेक्ट्रॉन हैं। तो मतलब क्या मैं इसके ऊपर ऐसे डॉट दिखा दूं, एक दो तीन चार, ऐसे इस वाले कार्बन के साथ भी रहेगा बेटा, है ना, रहेगा। फिर आपको ये चीज़ अच्छे से मालूम है बेटा, अगर मैं हाइड्रोजन की बात करूंगी, किसकी, अगर मैं हाइड्रोजन की बात करूंगी तो हाइड्रोजन में आप देखते हैं कि इसका जी होता है कितना, वन, तो इसकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन कितनी होती है, वन, मतलब कि के में सिर्फ इसके पास एक ही इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट होता है। कितना, सिर्फ एक ही इलेक्ट्रॉन इसके पास प्रेजेंट होता है। तो हम देखते हैं यहाँ पे कितना है इसके पास, एक, एक एक इलेक्ट्रॉन इसके पास प्रेजेंट है। अब हम लोग यहाँ पे ये चीज़ ऑब्जर्व करते हैं बेटा, क्या चीज़ ऑब्जर्व करते हैं कि आपका ये देखो हाइड्रोजन भी स्टेबल होना चाहता है और कार्बन भी स्टेबल होना चाहता है, बट अगर हाइड्रोजन की बात करी जाए तो उसको सिर्फ एक ही इलेक्ट्रॉन की जरूरत है और उसके के में जैसे ही दो होंगे वो एकदम से स्टेबल हो जाएगा क्योंकि वो डपलेट वाले रूल को फॉलो कर जाएगा। बिल्कुल मैम, बट कार्बन को अपना ऑक्टेट ही कंप्लीट करना पड़ेगा, उसको अपने लास्ट वाली उसमें आउटर मोस्ट शेल में चार इलेक्ट्रॉन की ही जरूरत पड़ेगी, ठीक है, मतलब उसको चार इलेक्ट्रॉन की जरूरत तो पड़नी पड़नी है, कहीं से भी दिलवाना। ओके चलो, तो बेटा हाइड्रोजन और कार्बन आपस में एक एक इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग कर लेंगे, करेंगे नहीं करेंगे? बिल्कुल कर लेंगे, ठीक है। तो इसलिए हम देखेंगे कार्बन और हाइड्रोजन के बीच में एक एक बॉन्ड आएगा, कितना आएगा, एक एक बॉन्ड यहाँ पे इनके पास आ जाएगा, आ जाएगा नहीं आ जाएगा, ठीक है। तो अब हम देखेंगे बेटा इसके पास कितने हैं, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ। अब मैंने उनको क्यों गिना, देखो इसके पास कितने हैं अभी, आप देखो एक इलेक्ट्रॉन तो इसने हाइड्रोजन से ले लिया, तो मतलब क्या पहले इसके पास चार थे और एक और आ गया, तो मतलब पांच हो गए इसके पास, ठीक है। तो मतलब यहाँ से इसने एक इलेक्ट्रॉन ले लिया हाइड्रोजन से, अब इसको कितने की जरूरत पड़ी है, तीन की जरूरत और पड़ी, तो वो जो तीन इलेक्ट्रॉन है बेटा ये इस वाले कार्बन से लेगा, ठीक है। ऐसे ही ये कार्बन भी करेगा, ये कार्बन क्या करेगा, एक इलेक्ट्रॉन तो हाइड्रोजन से ले लेगा और जो बचे हुए तीन इलेक्ट्रॉन है ये दूसरे वाले कार्बन से लेगा। तो मतलब क्या आप यहाँ पे देख पा रहे हैं बेटा, अगर आप ध्यान से ऑब्जर्व कर पा रहे हैं कि कार्बन और हाइड्रोजन के बीच में एक इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग हुई तो इसलिए यहाँ पे एक बॉन्ड आएगा, ठीक है। ऐसी इस वाले कार्बन और हाइड्रोजन के बीच में भी एक ही इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग हुई, बट कार्बन और कार्बन के बीच में बात करेंगे बेटा तो थ्री इलेक्ट्रॉन्स की शेयरिंग हुई है, तो मतलब कि यहाँ पे इसके बीच में कितने बॉन्ड आएगा, ट्रिपल बॉन्ड आएगा। सो, हम क्या देखते हैं बेटा, इथाइन का जो मॉलिक्यूल होता है उसमें कार्बन और कार्बन के बीच में ट्रिपल बॉन्ड होता है और कार्बन और हाइड्रोजन के बीच में सिंगल बॉन्ड होता है, ठीक है। And this is very important, very very important, ये आपको आ जाएगा बिल्कुल बिल्कुल दे देंगे उठा के, अगर मैं पढ़ा रही हूँ तो मतलब कि बोर्ड में आ सकता है, ठीक है। स्क्रीनशॉट ले लो आप इसका, I hope आपको समझ में आ गया होगा, ले लिया, ठीक है। तो हम यहाँ पे क्या देखेंगे, यही चीज देखेंगे बेटा कि आपके इथाइन का जो मॉलिक्यूल होगा उसमें दो कार्बन और दो हाइड्रोजन होंगे, शेयरिंग कुछ इस तरीके से देखने के लिए आपको मिल जाएगी। ओके डन। अब आते हैं बेटा किस पे, कोवेलेंट कंपाउंड्स पर, ठीक है। जैसे हमने देखा था आयोनिक कंपाउंड के बारे में कुछ चीज पढ़ी थी, अब कोवेलेंट कंपाउंड के बारे में बात करेंगे बेटा तो these compound containing covalent bonds, ठीक है। ऐसे कंपाउंड्स जिनमें covalent bond प्रेजेंट होते हैं बेटा वो कहलाते हैं आपके covalent compounds, are known as covalent compound. Covalent compounds are formed by the sharing of electrons between atoms. ये जो होते हैं बेटा ये इलेक्ट्रॉन शेयरिंग से बनते हैं, बट अगर आयोनिक कंपाउंड की बात करेंगे तो वहां पे इलेक्ट्रॉन का ट्रांसफर हो जाता है, ठीक है। The covalent compound are made up of molecules. बेटा ये किसके बने हुए होते हैं, ये मॉलिक्यूल्स के बने हुए होते हैं। So they are also known as molecular compounds. क्या ये मॉलिक्यूलर कंपाउंड्स होते हैं, बट आयोनिक कंपाउंड्स आयंस के बने हुए होते हैं तो हम उनको आयोनिक कंपाउंड्स बोलते हैं, ठीक है। समझ में आ गया। अब देखेंगे आप कुछ यहाँ पे बेटा सम इंपॉर्टेंट कोवेलेंट कंपाउंड्स आपके सामने मैंने पेश किए हैं, देखिए आप इनको, जैसे मिथेन, इथेन, इथीन, इथाइन, ये सारे कोवेलेंट होते हैं। Water is the covalent, ammonia is the covalent, alcohol covalent, HCl covalent, H2S, CO2, CS2, CCl4, C6H12O6, C12H22O11 and CONH का होल ट्वाइस। ये सारे बेटा क्या हैं आपके कोवेलेंट कंपाउंड्स हैं, ठीक है। ये फॉर्मूले हैं उनके, और इनमें कौन कौन से एलिमेंट प्रेजेंट है तो आप देख रहे हैं कार्बन हाइड्रोजन, कार्बन हाइड्रोजन। तो इजी आपके लिए बनाना, क्योंकि आपको पता है कि आपको इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन भी सबकी आती है, सिर्फ आपको सही से इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग करके दिखानी है। क्या सिर्फ इलेक्ट्रॉन की आपको सही से शेयरिंग कर कर दिखानी है। अब हम लोग देखेंगे बेटा कोवेलेंट बॉन्ड्स के ऊपर कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस, और उसके बाद हमारा सेशन हो जाएगा बिल्कुल खत्म। चलिए नेक्स्ट आते हैं बेटा, क्वेश्चन है आपका explain the nature of the covalent bond using the formation in C H three C L. Okay, आपको क्या बताना बेटा, आपको एक्सप्लेन करना है नेचर covalent bond का और बॉन्ड फॉर्मेशन दिखाना है सी एच थ्री सी एल में। Let's start the bond formation. तो आप देखो बेटा सबसे पहले जो आपका C H three C L है, ठीक है, तो सबसे पहले बेटा इसमें कौन कौन से एलिमेंट्स प्रेजेंट हैं, एलिमेंट्स कौन कौन से हैं आपके पास, ठीक है। आपके पास एलिमेंट है यहाँ पे कार्बन, हाइड्रोजन और क्लोरीन, मीथेन क्लोराइड, ठीक है। अ, तो अब हम लोग यहाँ पे क्या करेंगे बेटा, हम लोग यहाँ पे ये चीज़ देखेंगे कि आपका कार्बन का जो जी होता है वो कितना होता है, 6, हाइड्रोजन का जी कितना होता है बेटा, हाइड्रोजन का जी होता है 1, क्लोरीन का जी होता है 17, कितना होता है 17। समझ में आई चीज़ आप लोगों को? ओके। तो अब अगर बेटा मैं इसकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन की बात करूंगी तो ये होगा आपका 2 और 4, इसकी बात करूंगी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन की तो 1, इसकी बात करूंगी तो ये होगा आपका 2 8 7, ठीक है, 2 8 7। समझ में आगे वाला पॉइंट आप लोगों को? तो अब मतलब हमें दिख रहा है मैम यहाँ पर अगर आपको C H three C L के स्ट्रक्चर को बनाना है तो हमें क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे हमें अरेंजमेंट सही से करनी पड़ेगी, ठीक है। इसके आउटर मोस्ट में 4 इलेक्ट्रॉन है तो इसको 4 की जरूरत है, इसके में 1 है, इसको 1 की जरूरत है क्योंकि के वाले में है, और ये 7 है इसके पास तो इसको 1 इलेक्ट्रॉन की जरूरत है। हमने कहा चलो कोई दिक्कत नहीं, करते हैं कुछ, ठीक है। तो हमने क्या करा, हमने कार्बन को पकड़ा बीच में और हाइड्रोजन, हाइड्रोजन, हाइड्रोजन और क्लोरीन को चिपका दिया साइड में, ठीक है, चारों को, अ, इनके साइड में बिठा दिया। अब आपको पता है बेटा कार्बन में कितने हैं, कार्बन के पास 4 हैं, हाइड्रोजन के पास 1 है और क्लोरीन के पास 7 हैं, 1 2 3 4 5 6 7, इजी है, ओके। अब इसने क्या किया, देखो हाइड्रोजन को कितनी ज़रूरत थी, हाइड्रोजन को सिर्फ एक इलेक्ट्रॉन की ज़रूरत है, तो उसने कार्बन से ले लिया कि भैया कार्बन प्लीज़ दे दो, कार्बन दे देता है, कार्बन अच्छा है। कार्बन ने सबको अपना एक एक इलेक्ट्रॉन दे दिया, क्योंकि क्लोरीन को भी तो एक ही इलेक्ट्रॉन की जरूरत थी, तो कार्बन ने सबको अपना एक एक इलेक्ट्रॉन दे दिया। दिया है नहीं दिया? बिल्कुल दे दिया मैम। अब कार्बन को जब जरूरत पड़ी तो कार्बन को कितने इलेक्ट्रॉन की जरूरत थी, 4 की, तो कार्बन को भी इलेक्ट्रॉन्स मिले, ऐसा नहीं है कि कार्बन को इलेक्ट्रॉन नहीं मिले, कार्बन ने भी सबसे एक एक इलेक्ट्रॉन लिया। रुको यार दूसरे कलर से बनाती हूँ, ठीक है। कार्बन ने भी यहाँ पे सबसे एक एक इलेक्ट्रॉन लिया, तो मतलब हम देख रहे हैं कि कार्बन हो, यहाँ पे हाइड्रोजन, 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 क्लोरीन और कार्बन, तो कार्बन और हाइड्रोजन के बीच में यहाँ पे 2 इलेक्ट्रॉन शेयर हुए, मतलब सिंगल बॉन्ड, यहाँ पर भी, यहाँ पर भी, यहाँ पर भी। तो दिस इज द क्या, और ये कौन सा बॉन्ड है बेटा, यहाँ पे सिर्फ दो दो इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग हो रही है, तो this is a single covalent bond. तो सिंगल covalent bond हम ये देखते हैं बेटा कि इनके बीच में क्या बनते हैं, सिंगल covalent bond का फॉर्मेशन होता है। और ये सिंगल covalent bond, जो covalent bond है वो कैसे बन रहे हैं बेटा, इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग से बन रहे हैं। क्या, इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग से बन रहे हैं। चलो स्क्रीनशॉट लो आप पहले इसका, ले लिया आपने स्क्रीनशॉट इसका, चलिए ठीक है। तो हम देखेंगे ये आपका मिथाइल क्लोराइड है, C H three C L is a methyl chloride और अ क्लोरोमीथेन, ठीक है। It's, it is made up of 1 carbon atom, 3 hydrogen atom and a 1 chlorine atom. Carbon atom के पास 4 इलेक्ट्रॉन होते हैं बेटा, और हर हाइड्रोजन के एटम के पास आउटर मोस्ट में एक एक इलेक्ट्रॉन होता है, और क्लोरीन के पास 7 इलेक्ट्रॉन होते हैं। सो कार्बन एटम को 4 वैलेंस इलेक्ट्रॉन है उसके पास, उसको 4 की जरूरत है, ठीक है। 3 हाइड्रोजन एटम्स को एक एक इलेक्ट्रॉन की जरूरत है और एक क्लोरीन को एक एक, क्लोरीन को भी एक की जरूरत है। तो C H C L three का फॉर्मेशन आप यहाँ पे देख पा रहे हैं, जो मैंने आपको दिखाया वही एग्जाम में बनाकर आएगा and you will get a full marks, I make sure, ठीक है। ले लिया था ना आपने उसका स्क्रीनशॉट, तो ले लिया था। हम्म, कोई डाउट तो नहीं है बेटा? अगर कोई भी डाउट है you can ask me in the comment box, I will try to solve it. Okay, so we can see from the above electron dot structure CH3Cl that there are four pairs of shared electrons between carbon and other atoms. तो अभी हमने उस स्ट्रक्चर से एक चीज ऑब्जर्व करी कि कार्बन और अदर एटम्स जो हैं, जैसे यहाँ पे क्लोरीन, हाइड्रोजन, ये जो है बेटा, इनके बीच में दो दो पेयर, मतलब कि दो दो इलेक्ट्रॉन्स की शेयरिंग हुई है। Each pair of shared electron constitute one single covalent bond, और हर एक शेयर्ड पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन के बीच में एक सिंगल कोवेलेंट बन रहा है। So CH3Cl has four single covalent bonds. Please note that each atom in CH3Cl has a noble gas electron arrangement. तो मतलब कि ये क्या हो गया बेटा, ये आपका स्टेबल हो गया स्ट्रक्चर। समझ गए? Okay ma'am. Next, draw the electron dot structure for. अरे अभी सिखा तो रही हूँ मैं आपको इलेक्ट्रॉन डॉट स्ट्रक्चर्स बनाने, बस वही आपको बनाना है, ठीक है। इलेक्ट्रॉन डॉट मतलब क्या होता है, डॉट्स दिखा के आपको पूरा स्ट्रक्चर दिखाना है वहां पे, ठीक है। तो H2S, ठीक है। तो सबसे पहले बेटा ए वाले की बात करेंगे, H2S की, H2S। तो आपको पता है बेटा सबसे पहले इसके एलिमेंट्स ब्रेक कर लो, ठीक है। तो इसमें कितने एलिमेंट्स प्रेजेंट है बेटा, हाइड्रोजन और सल्फर। तो हाइड्रोजन का बेटा एटॉमिक नंबर की अगर बात करेंगे यहाँ पे तो वो होता है वन और सल्फर का होता है सोलह, ठीक है। तो हम इसकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखेंगे तो इसके के शेल में एक इलेक्ट्रॉन होगा, ठीक है। और इसकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन की बात करेंगे बेटा तो इसके के देखो सोलह है ना यहाँ पे, तो दो आठ छः, दो आठ छः मतलब कि के एल एम, ठीक है, दो आठ छः हो जाएंगे बेटा यहाँ पे आपके। ओके मैम, अब आपको ये चीज़ अच्छे से पता चल रही है यहाँ पे कि सल्फर को दो इलेक्ट्रॉन की जरूरत है। अपने एट इलेक्ट्रॉन को कंप्लीट करने के लिए, ऑक्टेट रूल को कंप्लीट करने के लिए उसको दो इलेक्ट्रॉन्स की और जरूरत पड़ रही है, ठीक है। तो हम ये देखेंगे सल्फर यहाँ पे बीच में आएगा आपका, देन आपके पास हाइड्रोजन होगा यहाँ पे। तो सल्फर, सल्फर के पास कितने इलेक्ट्रॉन्स हैं लास्ट में, छह, एक दो तीन चार पाँच छह, और हाइड्रोजन के पास एक एक इलेक्ट्रॉन्स है। डन। तो अब आपको पता है बेटा हाइड्रोजन को कितनी की जरूरत है, हाइड्रोजन को तो एक इलेक्ट्रॉन की जरूरत है, तो वो सल्फर से ले लेगा। यहाँ पर इसको भी एक इलेक्ट्रॉन की जरूरत है, ये भी सल्फर से ले लेगा। अब सल्फर को दो इलेक्ट्रॉन्स की जरूरत है, तो सल्फर दो इलेक्ट्रॉन किससे लेगा बेटा, दोनों हाइड्रोजन से, एक एक इलेक्ट्रॉन ले लेगा दोनों हाइड्रोजन से। तो इसका मतलब सल्फर और हाइड्रोजन के बीच में दो इलेक्ट्रॉन्स की शेयरिंग हुई, तो मतलब कि सल्फर और हाइड्रोजन के बीच में जो दो इलेक्ट्रॉन्स की शेयरिंग हुई है बेटा, तो ये आपको स्ट्रक्चर देखने के लिए मिल जाएगा इसको। और आप देख रहे हैं इसके ऊपर दो अनशेयर्ड पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स आ जाएंगे, क्योंकि जो शेयर ही नहीं हुए हैं, दो पेयर आपके इलेक्ट्रॉन शेयर ही नहीं हुए हैं ना। तो बेटा this is the electron dot structure for the H two S, hydrogen sulphide. Done. आगे बढ़ जाए, आगे बढ़ सकते हैं तो बिल्कुल आप मुझे इजाजत दीजिए इसका स्क्रीनशॉट लेकर, ठीक है, ओके। तो देखेंगे बेटा अब हम लोग यहाँ पे H two S is a hydrogen sulphide, it is made up of two hydrogen atoms and one sulphur atom. बेटा बनी हुई किससे होती है ये, एक हाइड्रोजन एटम और वन सल्फर एटम से, दो हाइड्रोजन एटम्स और वन सल्फर एटम से बनी हुई होती है। Each hydrogen atom has a one valence electron whereas sulphur atom has a six valence electron. The sulphur atom share its two electron with two hydrogen atom. हम देखते हैं बेटा सल्फर यहाँ पे अपने दो इलेक्ट्रॉन्स को शेयर करेगा एक एक हाइड्रोजन एटम के साथ to form hydrogen sulphide as you can see in the diagram. Done, okay. अब आते हैं बेटा किसका, फ्लोरीन एफ टू का, ठीक है, एफ टू। तो बी वाला हम देखेंगे एफ टू।
ठीक है, तो हम ये देखेंगे बेटा फ्लोरीन, फ्लोरीन का एटॉमिक नंबर कितना होता है, 9। तो अगर मैं इसकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखूंगी तो हो जाएगी टू कॉमा सेवन, ठीक है, मतलब टू कॉमा सेवन का मतलब क्या हो जाएगा बेटा, यहाँ पे के में आपके 2 इलेक्ट्रॉन्स हैं और एल में आपके 1 इलेक्ट्रॉन है, तो मतलब कि इसके एल में एक इलेक्ट्रॉन की कमी है, मतलब एक इलेक्ट्रॉन ये है, 7 इलेक्ट्रॉन, इसको एक इलेक्ट्रॉन अगर कहीं से मिल जाएगा तो ये ऑक्टेट रूल में चला जाएगा और ये स्टेबल हो जाएगा क्योंकि इनर्ट गैस वाली कॉन्फ़िगरेशन ले लेगा, बिल्कुल ठीक है। तो अब क्या करेगा ये, दो एफ टू है ना यहाँ पे, एफ टू, ठीक है, तो मतलब कि 2 फ्लोरीन है यहाँ पे, तो दोनों फ्लोरीन अगर एक एक इलेक्ट्रॉन को शेयर कर लें तो कोई दिक्कत थोड़ी है, बिल्कुल दिक्कत नहीं है। तो ये यही करेंगे बेटा, ये करेंगे, देखो ये आपके पास फ्लोरीन है और ये आपके पास फ्लोरीन है, ठीक है, ज़्यादा ही दूर बन गया यार। और आपको पता है बेटा यहाँ पर इसके पास कितने इलेक्ट्रॉन्स हैं, 7 इलेक्ट्रॉन्स हैं, ठीक है, 1 2 3 4 5 6 7, 1 2 3 4 5 6 7, डन, ठीक है, 7 इलेक्ट्रॉन्स हैं। तो अब हम क्या देखेंगे बेटा, हम लोग यहाँ पे यही चीज़ ऑब्जर्व करते हैं कि आपका ये जो एक इलेक्ट्रॉन यहाँ से शेयर हो जाएगा, ठीक है, और ये एक, एक इलेक्ट्रॉन यहाँ से शेयर कर लेगा। समझ रहे हो वाला पॉइंट या नहीं समझ रहे हो? चलिए बताओ, समझ रहे हो वाला पॉइंट आप लोग? तो मतलब कि मैम दोनों ही फ्लोरीन ने एक एक इलेक्ट्रॉन आपस में शेयर कर लिया, और कितने अनपेयर्ड, अ, मतलब कि कितने अनशेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स रह गए बेटा, ये 3 पेयर्स ऑफ अनशेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स रह गए। मतलब फ्लोरीन और फ्लोरीन के बीच में बेटा सिर्फ एक ही बॉन्ड आएगा, ठीक है, और ये तो आपके अनशेयर्ड हैं, 1 2 3 4 5 6, 3 4 5 6। तो this is the electron dot structure for the F two fluorine molecule. Okay done, screenshot ले लीजिए, ले लिया, ठीक है, आगे बढ़ रहे हैं, ओके ठीक है। F2 is a fluorine molecule. Each fluorine atom has a 7 valence electron. The two fluorine atoms shared 1 electron. Each two form a fluorine molecule, जैसा आप इसमें देख पा रहे होंगे, ठीक है। तो मतलब आपको समझ में आ चुका है, बिल्कुल आ चुका है, ठीक है। अब आते हैं बेटा आपका क्वेश्चन नंबर थर्ड और देखते हैं हमारा क्वेश्चन नंबर थर्ड क्या है। What would be the electron dot structure of a molecule of sulfur? ठीक है, सल्फर का आपको इलेक्ट्रॉन डॉट स्ट्रक्चर बनाना है। अब आप बोलेंगे हम सल्फर का क्या ही बनाएंगे, सल्फर तो मतलब एक ही एटम, हम्म, अभी रुको ना, which is made up of 8 atoms of sulfur. मतलब आपको वो सल्फर का मॉलिक्यूल बनाना है जो 8 एटम्स से बना हुआ है, मतलब कि 8 सल्फर है इसके अंदर। हिंट क्या है, the 8 atoms of sulphur are joined together in the form of ring. देखो बेटा ये जो एस एट होता है ना, इसको हम बोलेंगे एस एट। तो एस एट क्या है, S eight is the sulphur molecule made up of 8 atoms. S eight क्या है, sulphur molecule made up of 8 atoms. किससे बना हुआ है बेटा ये आपका, ये आपका बना हुआ है 8 एटम्स से, ठीक है, 8 एटम्स ही आपका बना हुआ होता है। तो हम देखेंगे यहाँ पे आपके पास सल्फर 8 हो जाएंगे, 1 2 तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, ठीक है। तो ये एक रिंग फॉर्म में होता है। कैसा होता है ये? ऐसे रिंग फॉर्म में आपका रहता है, ठीक है। अब आपको ये चीज़ अच्छे से मालूम है बेटा कि अगर मैं सल्फर की बात करूंगी तो सल्फर का एटॉमिक नंबर होता है 16, और अगर इसकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन की बात करूंगी तो वो होगा आपका 286। कितना होगा बेटा आपका? 286 होगा के एल एम। तो मतलब कि आप देख रहे हैं यहाँ पे कि सल्फर को दो दो इलेक्ट्रॉन की जरूरत है। हम्म, सल्फर को क्या है बेटा? दो दो इलेक्ट्रॉन की जरूरत है। तो ये क्या करेगा? ये दो दो इलेक्ट्रॉन्स की शेयरिंग करेगा। क्या करेगा बेटा? ये आपके दो दो इलेक्ट्रॉन्स की आपको शेयरिंग करता हुआ नजर आएगा, क्योंकि इसके पास तो छह है ना, है या नहीं है, ठीक है। तो आप क्या करो, आप कुछ नहीं करना, देखो सबसे सिंपल सा डायग्राम बनाना सिखाती हूँ मैं इसका। आपको पता है ना शेयरिंग कैसे होती है, ये तो आप अच्छे जानते हैं, ठीक है। तो आपको पता है अगर छह इलेक्ट्रॉन्स हैं तो सिर्फ छह में से दो चार तो अपने पास रखेगा, दो की शेयरिंग करेगा, दोनों ही सल्फर दो दो की शेयरिंग करेंगे। तो जो दो दो की शेयरिंग होगी ना उनको बीच में डाल दो ऐसे, जिनकी शेयरिंग होगी, ठीक है। और अब बच कितने रहे इनके पास, बच कितने रहे, बच रहे हैं चार, तो बस उनको इनके ऊपर चिपका दो, जो चार बच रहे हैं ना, जो अनशेयर्ड है, ठीक है। आप क्या करो, अब यहाँ से आप रिंग का फॉर्मेशन दिखा सकते हो इस तरीके से करके, है ना। ये आप क्या दिखा सकते हो, यहाँ से आप इस तरीके से फॉर्मेशन दिखा सकते हो, बस। This is the ring structure for the S eight molecule. समझ में आ गया वाला पॉइंट आप लोग को? इलेक्ट्रॉन डॉट स्ट्रक्चर है ये, क्या है ये आपका, ये आपका इलेक्ट्रॉन डॉट स्ट्रक्चर है। अगर ये चीज समझ में आ गई तो जरा इसी बात पर एड हार्ट कर देते कमेंट्स, तो मुझे अच्छा लग जाता। हाँ चलो समझ में आया। तो मतलब कि ये आपके देख रहे हैं आप दो दो इलेक्ट्रॉन यहाँ पे आपके ये शेयर हो गए हैं, ये रहे दो दो इलेक्ट्रॉन। और आपको पता है जब दो इलेक्ट्रॉन शेयर हुए हैं मतलब कि इनके बीच में कैसा आएगा, एक एक बॉन्ड आ जाएगा, ठीक है। एक एक बॉन्ड हमें यहाँ पे देखने के लिए मिल जाएगा। ईजी है, ईजी है नहीं ईजी है, जल्दी से बताइए। ईजी है तो आपको पता ही क्या करना है आपको। चलो स्क्रीनशॉट ले लो आप इसका, ले लिया, ठीक है। मैं वाला नहीं बना रही वरना बहुत घिचपिच हो जाएगी वो उसमें सर्किल वगैरह करने में। चलो, तो a sulphur atom has 6 outermost electrons, 8 sulphur atoms combined by sharing 2 electrons. एक, अ, क्या होगा बेटा यहाँ पे, जो सल्फर 8 एटम्स होंगे वो दो दो इलेक्ट्रॉन्स को शेयर कर रहे हैं आपस में और एक रिंग टाइप का सल्फर एस एट का मॉलिक्यूल बना रहे हैं, ठीक है। जैसे आप यहाँ पे भी देख पा रहे हो तो आप देखो ना यहाँ पे इसने और इसने आपस में शेयर करें ना, करें या नहीं करें आप बताओ। तो इसके पास देखो 1 2 3 4, ये रहा, ठीक है, ये रहा, ये रहा, ये रहा, कहाँ गया, ये रहा भाई साहब। अ, ऐसे आप इसको रिंग के फॉर्म में भी दिखा सकते हैं इफ यू वांट, बट बहुत घिचपिच जाती है इसलिए मैंने नहीं दिखाया था, ठीक है। ऐसे आप रिंग बना के दिखा देना, दिस रिंग, ये इनकी रिंग होल्डिंग रिंग्स हैं, ठीक है, समझ गए। चलिए, तो मतलब आप यहाँ पर देखेंगे ना ध्यान से, अगर मैं आपको कलर मार्क करूंगी तो ये वाले हैं वो दो इलेक्ट्रॉन जो शेयर हुए हैं, ये रहे, ये हैं वो दो दो इलेक्ट्रॉन्स। इजी है, अरे कर लोगे ना, कर लोगे नहीं कर लोगे? चलो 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 चलो, ठीक है। तो बस स्टूडेंट्स इसी के साथ आपका covalent bond का भी सेशन यहीं पर एंड होता है। मैंने आपको अच्छे से सिखा दिया कोवेलेंट बॉन्ड्स क्या होते हैं बेटा। अगर समझ में आ गए तो इसी बात पर रेड हार्ट कमेंट कर दीजिएगा, क्योंकि मुझे अच्छा लगता है जब आप रेड हार्ट कमेंट करते हैं, एक मोटिवेशन मिलता है कि हाँ भाई कुछ तो कर रही हूँ मैं, ठीक है। तो स्टूडेंट्स आपको पता है कि Magnet Brains आपको हाई क्वालिटी कंटेंट प्रोवाइड कराता है बेटा। अगर आप लोग cbse बोर्ड से आते हैं, हम आपको केजी से लेके क्लास ट्वेल्व तक की free of cost classes provide कराते हैं। और अगर आप लोग स्टेट बोर्ड से आते हैं, जैसे कि MP board, UP board, Bihar board, Delhi board and Rajasthan board, तो हम लोग आपको प्रोवाइड कराते हैं सिक्स से लेके क्लास ट्वेल्व तक की free of cost classes. Students अगर आपको E-book एंड E-Notes चाहिए, उसका लिंक भी आपको हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, तो जाइए और जल्दी से जाकर उसको ग्रैब कर लीजिए। और आप हमें फॉलो कर सकते हैं through YouTube, Facebook, Instagram, Twitter, Telegram and WhatsApp. इन सब के थ्रू आप हमें जल्दी से फॉलो भी कर लीजिए, क्योंकि इंडिया का नंबर वन प्लेटफॉर्म जो high quality content conceptual clarity दे रहा है वो सिर्फ Magnet Brains है। तो अब मैं मिलूंगी बेटा आपसे नेक्स्ट सेशन में, ठीक है, जहां पर हम लोग क्या डिस्कस करेंगे बेटा, जो हमने अभी तक आयोनिक बॉन्ड, covalent bond और आयोनिक कंपाउंड्स और कोवेलेंट कंपाउंड्स पढ़े हैं, उनके प्रॉपर्टीज देखेंगे बेटा हम लोग नेक्स्ट सेशन में। तो जब तक अपना ख्याल रखिएगा और बने रहेगा मेरे साथ Magnet Brains पर। Thank you so much.